Hello A two family, what's up, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? सो, मैं स्वागत करता हूं आप लोगों का एक बार फिर से एक अमेजिंग सेशन में, क्योंकि आज मैं आप लोगों को एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं जो India में जिसके बारे में लोग जनरली एवरेज फैमिली और बिलो एवरेज फैमिली तो बात ही नहीं करना चाहती। Am I correct right now? हम किसके बारे में बात करने वाले हैं? शेयर मार्केट से पैसा कैसे कमाए। ये एक ऐसा टॉपिक है, अगर आप एवरेज फैमिली से हो या बिलो एवरेज फैमिली से हो, घर पे जाके पापा को कहोगे कि शेयर मार्केट में कैसा पैसे लगाए, पापा आपको पता है क्या, या आप मुझे बता दो, तो वो अवॉइड करते हैं इस टॉपिक को, इसके बारे में बात नहीं करना चाहते। ये सच भी है, पैसा कमाना चाहते हैं, ठीक है, प्रोग्रेस भी करना चाहते हैं, लेकिन इस रास्ते पे जाके कोई एवरेज फैमिली वाला या बिलो एवरेज फैमिली वाला पैसा नहीं कमाना चाहता या अपने बच्चे को शेयर मार्केट का सलाह नहीं देता, है ना। ज्यादातर ऐसा होता है, हमारे साथ भी हुआ था। बाय the way, मैं भी बिलो एवरेज और एवरेज फैमिली से ही था। मैंने एक दिन अपने पापा को पूछा कि शेयर मार्केट में पैसा कैसे लगाते हैं, आपको कोई शेयर मार्केट के बारे में पता है क्या? तो मेरे पापा ने क्या कहा, जुआ है जी जुआ, दूर रहो बेटा, ऐसे नहीं, जुआ है जुआ, बेकार है बेकार है, कोई काम की चीज नहीं है। अब सवाल ये उठता है कि एवरेज फैमिली और जो बिलो एवरेज फैमिली है उसके मन में या दिमाग में ये इसका डर क्यों है? ये बहुत बड़ा सवाल है, है ना। आज इसके जवाब दूंगा। बात इसकी नहीं है कि शेयर मार्केट से पैसा कैसे कमाए, ये तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन उससे पहले जो डर बैठा हुआ है, जो इंडियन एवरेज फैमिली और बिलो एवरेज फैमिली के दिमाग में एक टैबू बैठ, बैठा हुआ है ना, इसको लेके, उसके बारे में डिस्कशन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। और आज इसी वजह से ए टू फैमिली में मैं इसके बारे में डिस्कशन करूंगा। पर सवाल ये उठता है, बहुत सारे लोग मुझसे सवाल पूछ सकते हैं कि सर ये तो ए टू मोटिवेशन है, हमारा काम तो मोटिवेट करना है, है ना, हमारा काम तो फैक्ट बताना है, हम इसके बारे में बात क्यों कर रहे हैं? आपने देखा होगा कि कई दिनों से हम लोग शेयर मार्केट में सक्सेसफुल लोग, उनकी स्टोरीज मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूं। मैं आपको एक चीज बताता हूं, मोटिवेशन का एक और सबसे इंपॉर्टेंट मकसद होता है लाइफ में सबको ऊपर उठाना। और सबसे इंपॉर्टेंट अगर रिक्वायरमेंट है ना इस वक्त किसी चीज की, तो वो है यूथ को पैसा कमाने की। मुझे ज्यादातर जो रिक्वेस्ट आती है, जब हम यूट्यूब के, पिछली बार जब हमने संडे में यूट्यूब के चैनल को प्रमोट करना शुरू किया था, तो ऑलमोस्ट फिफ्टी थाउजेंड, सात दिन में पचास हजार मेल थे यूट्यूब चैनल को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि उनको पता था कि यूट्यूब चैनल चल पड़ेगा तो हमें पैसे मिलेंगे। पैसा कमाना गलत नहीं है, समझ में आता है, और पैसे कमाने की इच्छा रखना भी गलत नहीं है, और हमें करना ही चाहिए, चाहे छोटी उम्र हो बड़ी उम्र हो। आखिरकार यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है लाइफ में जो हमें सेटल करेगी, पैसा।
उसके बाद ही तो हम लोग फ्रीली कुछ सोच पाएंगे, अदरवाइज सोच ही नहीं पाएंगे। हमारी फैमिली भी यही चाहती है। तो जब पैसा कमाना ही है तो पैसा कमाने का एक गोल्ड माइन, एक बहुत बढ़िया जरिया, एक बहुत बड़ा जरिया हमारे सामने है शेयर मार्केट। इसके बारे में हम लोग बात क्यों नहीं करना चाहते? इसको कोई हाथ क्यों नहीं लगाना चाहता? इसके पास कोई जाना क्यों नहीं चाहता? डर लगता है, डर लगता है। सही बात बोल रहा हूं, गलत बोल रहा हूं, बहुत बात बोल रहा हूं, प्लीज आप मुझे बताइए कि फैमिली में जब हम बात करना चाहते हैं तो शेयर मार्केट के बारे में बात नहीं करना चाहते। यस और नो? शेयर मार्केट के बारे में डैड बात नहीं करते, पापा बात नहीं करते। तो आज पापा बात करे नहीं करे, आपका ये बड़ा भाई, आपके ए टू सर, जो भी मुझे मानते हो, मैं आज इसके बारे में खुल के बात करूंगा। आपके अंदर के डाउट्स, आपके अंदर के डर, आपके अंदर की जो गलतफहमी है उसको दूर करूंगा। और ए टू मोटिवेशन पे क्यों हो रहा है? क्योंकि इट्स ऑल अबाउट मोटिवेशन। जब आप पैसा कमाते हो तो पैसा अपने आप में एक मोटिवेशन है। मानो नहीं मानो, लोग चाहे कहते रहे कि पैसा कुछ नहीं होता, पैसा सब कुछ नहीं होता, भाई साहब पैसा कुछ तो होता है। पैसे से आपको स्वतंत्रता मिलती है, फ्रीडम मिलती है अपनी जिंदगी जीने की। और आज ए टू मोटिवेशन में चाहे आप छोटी उम्र के हो, चाहे आप बड़ी उम्र के हो, चाहे आप पैसे वाले हो, चाहे आप एवरेज फैमिली से हो, चाहे आप बिलो एवरेज फैमिली से हो, आज का ये सेशन आपको भरपूर भरपूर नॉलेज देगा और पैसे कमाने का एक जरिया सिखाएगा और आपके अंदर के सारे डाउट भी क्लियर करेगा। YouTube पे ऐसा सेशन आज के पहले स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट को लेके और शेयर मार्केट में पैसे कैसे कमाए इसको लेके कभी नहीं हुआ होगा। और आज मैं आप लोगों को बहुत सारी चीजें बताऊंगा, पर सवाल पहला यह है, सवाल क्या है? सवाल पहला यह है कि जब हम पैसे कमाने की बात करते हैं तो हम शेयर मार्केट से इतना डरते क्यों हैं? शेयर मार्केट से पैसा कमाया जा सकता है, हम डरते क्यों हैं? अगर हम लोग एवरेज फैमिली की बात करें, एवरेज और बिलो एवरेज फैमिली में क्या सिखाया जाता है? भैया सिंपल है, जाओ पढ़ो लिखो, है ना, अच्छे से पढ़ाई करो, पेपर दो, एग्जाम दो, अच्छे मार्क्स लेके पास हो जाओ। उसके बाद जो मार्कशीट आएंगी उन मार्कशीट्स को लेके दर दर की ठोकरें खाओ, धक्के खाओ, नौकरी लगो। नौकरी लगने के बाद सुबह नौ से शाम को पांच बजे तक की जॉब करो, शादी कर लो, घर पे आ जाओ, बच्चे संभालो, घर संभालो, हो गया। लेकिन क्या आपने कभी सोचा और अपनी फैमिली में आप लोगों ने देखा होगा, एवरेज फैमिली और बिलो एवरेज फैमिली की बात कर रहा हूं, जब घर पे खुदा ना खास्ता कोई बीमार हो जाए और तब पैसों की जरूरत पड़ती है तो हमारे पास इतने पैसे भी नहीं होते कि हमको अपनी सेविंग तक तोड़वानी पड़ जाती है। सेविंग होती नहीं है तो लोगों के आगे हाथ फैलाना पड़ जाता है। इतने पैसे तक नहीं होते एवरेज और बिलो एवरेज फैमिली में कि हम लोग जाके उनका इलाज करवा सकें। इलाज में लाखों रुपए का कर्जा चढ़ जाता है, ये बात सच है और आप अच्छे से जानते हो। आपके घर पे किसी की शादी है, एक बाप जानता है एवरेज फैमिली का एक बाप और बिलो एवरेज फैमिली का एक बाप की बेटी की शादी का मतलब क्या होता है, कितना खर्चा होता है। और तब पूरी उम्र जो उसने थोड़े थोड़े पैसे जोड़े होते हैं सारे के सारे शादियों में लग जाते हैं। समझ रहे हो आप?
इतने तकलीफों से एवरेज फैमिली और बिलो एवरेज फैमिली निकलती है, लेकिन तब भी एवरेज फैमिली और बिलो एवरेज फैमिली में पैसे कमाने का एक बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा जरिया, एक गोल्ड माइन जिसे कहते हैं, उसके बारे में डिस्कशन ही नहीं होता। क्यों हमें नहीं सिखाया जाता इसके बारे में? क्यों हमें नहीं सिखाया जाता? मैं कारण बताता हूं। और यह कारण क्यों है? हम रिटेलर्स को, हम छोटे लोगों को जिनके पास पैसे नहीं है, बिलो एवरेज एवरेज फैमिली में है, उनके दिमाग में ना कुछ ऐसे टैबूज भर दिए गए हैं, कुछ ऐसी चीजें भर दी गई हैं जिनके, जिनसे हमारे दिमाग में शेयर मार्केट को लेकर सवाल ही सवाल पैदा होते रहते हैं। कैसे सवाल? पहला सवाल दिमाग में आता है, शेयर मार्केट तो अमीरों का खेल है। एक, एक कई, कई लोग इसे मानते हैं कि शेयर मार्केट उनको लगता है सिर्फ अमीरों का खेल है। भाई साहब गलत है। बहुत लोगों को डाउट रहता है शेयर मार्केट अपनी बस की बात नहीं है, एवरेज बिलो एवरेज। मेरे पापा खुद कहते थे, कहते थे फालतू चीजें अमीर लोगों का चोचला है, समझ रहे हो, फालतू चीज है, जुआ है जुआ, अमीर लोगों का चोचला, जिसके बाद अच्छा पैसा वही करता है, फालतू की चीजें, इनमें ध्यान मत दो। पहले तो शेयर मार्केट के इस वजह से लोग बात नहीं करते हमारी एवरेज और बिलो एवरेज फैमिलीज के अंदर, क्योंकि मेरी फैमिली भी उसी में आती है। दूसरा, हमारे दिमाग में डाल दिया गया बहुत रिस्की है साहब, बहुत रिस्की है, पैसा डूब जाता है, डूब जाता है तो वापस ही नहीं आता। ये सबसे बड़ा फैक्टर है जिसकी वजह से शेयर मार्केट के लिए कोई बात नहीं करना चाहता। और ऐसा नहीं कि मेरे साथ नहीं हुआ, रिस्की है लेकिन बहुत रिस्की नहीं है। ऐसा नहीं कि पैसा कमाया नहीं जा सकता, सीख ले समझ ले तो पैसा कमाया जा सकता है। लेकिन ये डाउट भी रहता है एवरेज फैमिली और बिलो एवरेज फैमिली बहुत रिस्की है भाई, बहुत रिस्की है, नो नॉट एट ऑल, बर्बाद हो जाएंगे। सीधे बात बोलते, share market oh my God बर्बाद हो जाएंगे, यहां पे पैसा नहीं डालने का है। और फिर और क्या सवाल आते हैं दिमाग में, डीप नॉलेज चाहिए, बहुत गहरी समझ चाहिए शेयर मार्केट में, वही पैसा कमा सकता है। तो देखो डीप नॉलेज, गहरी समझ किस चीज में नहीं चाहिए बताओ। आज YouTube में पैसा कमाने के, के लिए आज जिस पोजीशन पे हूं, जो YouTube से मैं पैसा कमा रहा हूं, उसके लिए मुझे सात साल लगे। हर चीज में डीप नॉलेज चाहिए, घुसने दोगे तभी तो कुछ कर पाएगा ना। आज YouTube में घुसता ही नहीं तो मैं यहां तक पहुंचता कैसे, समझ रहे हो? आपको मैं लास्ट ये सवाल सबके दिमाग में आते हैं, और आज मैं आप लोगों को शेयर मार्केट को समझाने से पहले ना शेयर मार्केट की पूरी स्टोरी जो हमारे साथ किया जा रहा है, शेयर मार्केट को लेके जो हमारे दिमाग के अंदर टैबू बनाए जा रहे हैं, उसको लेके मैं आप लोगों के साथ एक, एक स्टोरी शेयर करने वाला हूं। उससे मैं आपको समझाऊंगा कि एक्चुअल में शेयर मार्केट क्या है। लेकिन उससे पहले पैसे कमाने का, अथा पैसे कमाने का, याद रखना मैं क्या बोल रहा हूं, पैसे कमाने का, अथा पैसे कमाने का सबसे पहला और सबसे बड़ा रूल जानते हो क्या है? देखो एक बात समझ लो आप लोग, ये नौ से पांच की नौकरी करके ना हर कोई पैसा ये जोड़ रहा है, इसको जोड़ना बोलते हैं, वो काट रहे हैं बस। एक होता है पैसा कमाना, एक होता है पैसा बनाना। और जब पैसा आपके लिए ही पैसा अर्न करने लग जाए तो उस सिचुएशन पे अगर आपको पहुंचना है तो पैसा कमाने का सबसे पहला रूल जानते हैं क्या है? पैसा कमाने का सबसे पहला रूल है रिस्क उठाओ।
आप किसी अमीर को पूछ लो, एक दिन उसकी भी हालत खराब थी, उसने रिस्क उठाया और वो तब यहाँ तक पहुँचा। आप किसी को भी पूछ लो, अगर आप ज़िंदगी में रिस्क नहीं उठाते हो आप कुछ नहीं कर सकते हो। मैं अपना एग्जांपल दे देता हूँ, चलो छोड़ो दुनियादारी को। मैं तीन बार बैंक करप्ट हुआ हूँ, तब मैं शेयर मार्केट में कोई पैसा वैसा नहीं लगाता था। तीन बार बैंक करप्ट हुआ, लेकिन मैंने हार नहीं मानी, मैंने रिस्क उठाया, मैंने कहा नहीं लगे रहो, देखा जाएगा, भगवान ऊपर वाला आपकी परीक्षा लेता है। और जब गिरते हैं, रिस्क उठाकर देखो, रिस्क उठाकर दो रास्ते निकलेंगे, या तो आप कामयाब हो जाओगे, कामयाब हो गए तो आपकी, आपका तो बेड़ा पार है, पैसे कमा लिए, और अगर आप गिर गए तो डरना मत। क्यों गिरे उस गलतियों को समझो और उनको सीख के, बारीकियों को सीख के फिर से कोशिश करो, आप कामयाब जरूर होगे। आज मैं शेयर मार्केट को लेके आप लोगों को एक बहुत बढ़िया स्टोरी सुनाता हूँ और इससे आप समझ पाओगे कि शेयर मार्केट क्या है और शेयर मार्केट से हमें क्यों दूर रखा जाता है। ध्यान से समझना, और अगर आपने स्टोरी ध्यान से सुनी ना और इसके बाद के सारे सारी चीजें, आज तो मजा आ जाने वाला आप लोगों को। ऐसा शेयर मार्केट का एनालिसिस आपने पूरे यूट्यूब में कभी नहीं देखा होगा। ध्यान से सुनना, शेयर मार्केट को समझना है तो क्या है, एक बार ना एक गाँव था, उस गाँव में ना ये गाँव, गाँव, इस गाँव में एक खदान थी, खदान, खदान मतलब सोने की खदान। इस गाँव में भयंकर सोने की खदान थी। इस खदान के बारे में, अब खदान थी लेकिन खदान को खोज रहे थे दो लोग। ये दो लोगों को पता था कि यहाँ पर खदान है और ये खोजते रहे। इन्होंने क्या किया, रिस्क उठाया, अपनी उम्र लगाई, अपने टाइम लगाया, और इनको पता था कि यहाँ खदान है और बस ये ये ना कब्जा करना चाहते थे। ये सोना जब बाहर निकले तो ये सोना सारा हमारा हो, क्योंकि ऑब्वियसली मेहनत कर रहे थे, टाइम दे रहे थे, समय लगा रहे थे, समझ रहे हो। अब ये बात है ना, ये खदान की बात कुछ और लोगों को भी पता लगी तो वो भी पीछे से आए, चलो अपन भी थोड़ा रिस्क उठा लेते हैं। तो थोड़े बंच ऑफ पीपल हैं जो कि रिस्क उठाने को तैयार हैं, बोलते हैं चलो ठीक है खदान है तो ये दो लोग लगे हुए हैं तो कुछ तो होगा, कुछ तो होगा ना, तो चलो अपन भी रिस्क उठाते हैं। तो ये दस लोग और थे। अब पता है यहाँ पर समस्या थी एक, इस गाँव में जो खदान थी उसमें समस्या थी, वो इन लोगों को पता थी, इनको पता थी, थोड़ा बहुत इनको भी पता थी। क्या समस्या थी? यहाँ पर कभी भी भूकंप आ सकता था, समझना, कभी भी अर्थ को भी आ सकता था, धरती हिल सकती थी और मर भी सकते थे। अब देखो ये चीज, अब इन्होंने सोचा ठीक है देखा जाएगा, बात सोने की है, बोले चलो रिस्क उठा लेते हैं, आएगा भूकंप तो देख लेंगे। ये तो पूरी तरह से तैयार थे, ये तो कब से, ये कब से तैयार थे, बोले हमें तो सोना चाहिए किसी भी हालत में, किसी भी मकसद से। लेकिन ये बोले चलो हम भी थोड़ा बहुत रिस्क उठा लेंगे। ये पाँच दस लोग और आ गए, लेकिन उस गाँव में बाकी जो लोग थे वो इस खदान में नहीं जाना चाहते थे। क्यों? हैवी रिस्क, हैवी रिस्क। और क्यों? कारण समझो, ये भूकंप आता है, ये इनको पता था, लेकिन फ्रिक्वेंटली नहीं आता। लेकिन इन्होंने क्या कहा, इन दोनों लोगों का कहा कि इधर कभी भी भूकंप आ सकता है, इधर तो सांप लोटते हैं, इधर तो चुड़ैलें घूमती हैं। काफी कहानियां आगे बढ़ाई, इनको थोड़ा बहुत पता लगा, इन्होंने चार बातें और लगा दी। गांव वालों में या इन लोगों में इतना डर बैठ गया कि वहां पर कोई जाता ही नहीं था, समझना। तो ये लोग ऐसे हैं जो उस खदान के पास जाना भी नहीं चाहते, क्योंकि इन्होंने, इनको पता था सिर्फ भूकंप आता है, लेकिन इन्होंने क्या कहा, भूकंप भी आता है, वहां पर तो सांप भी हैं, चुड़ैले भी हैं, खा जाएंगे तुम मर जाओगे, धरती हिलती है। इन्होंने ये नहीं पूछा कि तुम क्या कर रहे हो फिर वहां पे। इन्होंने उड़ाई चार बात, इन्होंने उड़ाई और चार बात और जोड़ दी, इनकी चार बात से आठ बात हो गई, तो आठ आठ डेंजर देख के ये लोग बोले अपन को तो जाना ही नहीं है। सो ये जो पीपल है, ये बंच ऑफ पीपल, ये रिस्क नहीं उठाना चाहते, बिल्कुल रिस्क नहीं उठाना चाहते, बोले हमको तो जाना ही नहीं है उसके पास। ये ऐसे लोग हैं जो थोड़े उसके करीब हैं, समझ रहे हो, भूकंप कंप आएगा देखेंगे, अगर मौका मिलेगा तो हम भी हाथ मार लेंगे। लेकिन ये दो लोग जो है ना, इनको सारी सच्चाई पता थी कि क्या है, क्यों है, कैसे है। एक दिन भूकंप आया, धर हिली धरती, सच हो गई बात, हिली धरती हिल गई। अब जैसी धरती हिली, अब बहुत सालों बाद आया था, इनको तो पता है कि धरती हिलने के बाद कुछ नहीं होगा, ये उनको पता है, और धरती हिलेगी तो सोना निकलेगा। लेकिन जैसी धरती हिली ये भागे, इनको बताया कि धरती हिली भागो, सब सब अंदर नीचे जाने वाला है, भागो भागो यहां से भागो। ये जो दस लोग थे रिस्क उठाने को तैयार थे, ये भी भाग गए, समझ रहे हो, ये भी भाग गए, बोले भागो भागो यहां से, धरती हिलेगी, सारी धरती धस रही है, भागो। ये भी भाग गए। अब ये भागे तो इनमें तो वैसे ही डर था, ये तो वैसे नहीं जाना चाहते थे, इनके ऊपर हंस रहे तुम गए क्यों थे। तो ये सारे के सारे एक साथ ही हो गए। अब मजे की बात देखो, जब धरती हिली तो इनको अच्छे से पता था धरती हिलेगी तो अंदर से सोना निकलेगा, सारे सोने पे इन्होंने कब्जा मार लिया। अब मैं आपको शेयर मार्केट समझाता हूं और हम इनमें से कौन है जरा उसको समझना, ध्यान से समझना, बहुत अच्छे से समझना। इंडिया में ये वो लोग हैं, अब मैं आपको एक थोड़ी सी अच्छी चीज समझाता हूं। ये कौन है? ये जो खदान है वो है शेयर मार्केट। ये जो सोने की खदान आपको दिख रही है वो कौन है? Share market. ये कौन है? ये जो दो लोग हैं बेसिकली ये शेयर मार्केट में बरसों से कुंडली मार के बैठे हैं। इनको पता है शेयर मार्केट बहुत बड़ी सोने की खदान है, बहुत पैसा आता है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने शेयर मार्केट से पैसा कमाया, उनको पता है शेयर मार्केट एक बहुत बड़ी सोने की खदान है, लेकिन ये लोगों को डरा के रखते हैं। ये कौन है? ये इंडिया में वो लोग हैं एवरेज फैमिली बिलो एवरेज, जो थोड़े से रिस्क टेकर है, जिन्होंने थोड़ा सा डीमेट अकाउंट खुलवा के रखा है, बोले कि चलो रिस्क उठा के देख लेते हैं, शेयर मार्केट में मौका मिलेगा तो कमा लेंगे। लेकिन ये कौन है पता है? ये हम सारे ही हैं जिनका कोई डीमेट अकाउंट नहीं है, नो डीमेट अकाउंट। वो ट्रेडिंग करना ही नहीं चाहते, वो कहते हैं जिंदगी में no share, no share market.
उनका कोई डीमेट अकाउंट नहीं है, उनको कोई रिस्क नहीं उठाना है। ये हिंदुस्तान के कितने लोग हैं पता है? ये हिंदुस्तान की 96 परसेंट जनसंख्या है। हिंदुस्तान के छियानवे प्रतिशत लोग शेयर मार्केट से दूर रहते हैं, उनका कोई डीमेट अकाउंट नहीं है। आपको बता देता हूं, डीमेट डीमेट अकाउंट खुलवाते हो तब जाके कहीं आप शेयर खरीद सकते हो। छियानवे प्रतिशत जनता इंडिया की रिस्क उठाना नहीं चाहती, उनके पास कोई डीमेट अकाउंट नहीं है, उनको ये टैबू लगता है, उनको ये हवा लगता है, उनको ये जुआ लगता है, उनको ऐसा लगता है कि इससे बड़ा रिस्क कोई जिंदगी में है ही नहीं। ये हैं वो लोग, छियानवे प्रतिशत लोग। इनमें से ये कौन है? ये इंडिया के वो चार परसेंट लोग हैं जिनके पास डीमेट अकाउंट है, लेकिन फिर भी इनकी इनकी हालत खराब रहती है, कौन जाके पंगा ले। लेकिन ये है वो रिचेस्ट मैन जो पैसा कमा के यहां से मलाई खा के निकल जाते हैं। तो आप लोग किसमें आते हो जरा आप चेक करना। मैं आपको कैटेगरी देता हूं, आप कैटेगरी ए में आते हो, ये कैटेगरी ए है जो शेयर मार्केट की पूरी मलाई खाती है। ये कैटेगरी बी है जो थोड़ी बहुत मलाई खाने के लिए जो बचा कुचा होगा तो ये लोग खा लेंगे। कैटेगरी बी है जिनके पास डीमेट अकाउंट है। और ये इंडिया की छियानवे प्रतिशत कैटेगरी है जो कैटेगरी सी में आती है, जिनके पास कोई डीमेट अकाउंट ही नहीं है। शेयर मार्केट तो दूर दूर की बात है, डीमेट अकाउंट ही नहीं है, कहां शेयर खरीदेंगे। तो मैं आपको बोलता हूं ईमानदारी से बताना कि आप कौन सी कैटेगरी में आते हो। कैटेगरी ए में आते हो, बहुत मुश्किल है। कैटेगरी बी में आते हो कि कैटेगरी सी में आते हो? मैं किसमें आता हूं? मैं कैटेगरी बी में आता हूं, because I have a demat account. और मैं बी से भी बी प्लस में आता हूं क्योंकि I know ये बी नहीं है, ये बी से भी बी प्लस में आता हूं क्योंकि मैं एक बहुत अच्छा इन्वेस्टर भी हूं, मैं भी पैसा इन्वेस्ट करता हूं। मैं बी से भी बी प्लस में आता हूं। तो बी में दो कैटेगरी मान लो, जिनके पास डीमेट अकाउंट है और रेगुलरली इन्वेस्ट करते हैं, जिनके पास डीमेट अकाउंट है जो रेगुलरली इन्वेस्ट करते ही नहीं है, जिनके कोई लेना देना नहीं है, अकाउंट है बस खोल के रखा है मजे के लिए, ठीक है देखा जाएगा। सो आप चेक करो आप किसमें आते हो। मैं बी प्लस में आता हूं, मेरे पास डीमेट अकाउंट है, मैं इन्वेस्ट भी करता हूं, मेरी इन्वेस्टमेंट है, मेरा अच्छा खासा पोर्टफोलियो। लेकिन ये अमीर लोगों की सूची में अभी तक नहीं आया हूं जिन्होंने शेयर मार्केट से बहुत पैसा कमाया। तो ये है शेयर मार्केट। हमें डरा के रखा जाता है, एक टैबू बना के रखा जाता है, डर के रहो, रिटेलर्स को दूर रखा जाता है। आपको पता है शेयर मार्केट को कभी-कभी हिलाया जाता है। आप कभी भी गौर करना, जिसको शेयर मार्केट की बारीकियां पता है, शेयर मार्केट को कभी-कभी हिलाया जाता है ताकि रिटेलर अपना पैसा निकाल ले। पहली बात तो रिटेलर आए ही नहीं, रिटेलर का मतलब हम जैसे आम लोग, पहली बात तो वो आए ही नहीं, और जब आए और शेयर मार्केट को ये लोग हिलाएं तो फटाफट से भाग जाए डर के मारे। जब भागेगा तो जो शेयर होंगे यही अमीर लोग खरीद लेते हैं और फिर उससे वो पैसा जोड़ते हैं। ऐसा होता है। और अभी भी शेयर मार्केट इतना बड़ा कुआं, इतनी बड़ी खदान जिसको लोगों से छुपा के रखा है। आज, आज सोचो जरा पूरे इंडिया में, आपको मैं सिनेरियो बताता हूं, जरा समझो, हमको इतना ज्यादा डर फैला दिया गया है। आज मैं आपको थोड़ा सा डिटेल बताता हूं स्टॉक मार्केट की इन्वेस्टमेंट, यहां डिटेल बात करते हैं अमेरिका की और इंडिया की।
ये India में टैबू है, लेकिन अमेरिका में नहीं है। कैसे, जरा आप आंकड़े पकड़ो। अपन अमेरिका की बात करते हैं। अमेरिका में 55% से ज्यादा लोगों के पास अकाउंट्स हैं जिससे वो शेयर में ट्रेडिंग कर सकते हैं, और 55% से ज्यादा जनसंख्या शेयर में ट्रेडिंग करती है। ओ my God, look at the data. US में 55, अब ये आप कहोगे वहां तो बहुत अमीर है, ऐसा नहीं है। वहां पर एवरेज, बिलो एवरेज सब लोग ट्रेडिंग करते हैं। अपनी जो कमाई का एक हिस्सा होता है, एक परसेंटेज, पर्टिकुलर परसेंटेज वो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि एक ना एक दिन ये ग्रो करेगा। वो अंदर की सच्चाई जानते हैं। लेकिन India में आंकड़ा कितना पता है? 3.7%। जरा देखो, वहां पर पूरी जनसंख्या का 55% लोग वहां पर शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं, लेकिन India में सिर्फ 3.7% ही लोग शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं। इतना बड़ा टैबू है, हम इतना डरते हैं। आज मैं आपका डर खोलूंगा बहुत सारे। तो ये कंपैरिजन था आज जो आपको समझने की जरूरत है और इस टैबू से बाहर निकलने की जरूरत है, और मैं आपके इस डर को बाहर निकालूंगा। और ये इतनी बड़ी खदान है जो हम जैसे एवरेज और बिलो एवरेज लोगों से छुपा के रखी गई है ना, हमारे दिमाग के अंदर डर के द्वारा छुपा के रखी गई, हमारे डर भरा गया कि शेयर मार्केट बहुत ऐसा है वैसा है, ये खदान हमसे छुप रही है, छुपा रहे हैं लोग। हमें आज उससे पर्दा उठाना है, क्योंकि ए टू मोटिवेशन का एक ही मकसद है, अगर इस संसार में कहीं मोटिवेशन या फिर अपनी जिंदगी में ऊपर जाने का तरीका या मेथड मिल रहा है तो उसको मैं आपके सामने ला के रखूं। अमीरों के तरीके हैं अमीर बनने के, समझो। वो आपको डरा के रखेंगे और खुद उसी से पैसा कमाते हैं। आज हमें उससे बाहर निकलने की जरूरत है और बहुत ज्यादा जरूरत है। आज इस सेशन में मैं क्या करने वाला हूं अब मैं आपको बताता हूं। आपको मैं टॉप 5 इन्वेस्टर्स के बारे में बताऊंगा, इन्वेस्टमेंट के प्रिंसिपल्स के बारे में बताऊंगा, टॉप इन्वेस्टमेंट सेक्टर भी बताऊंगा, इन्वेस्टमेंट के टिप्स भी दूंगा और डीमेट अकाउंट के बारे में भी बताऊंगा, डिटेल बताऊंगा, सारी की सारी डिटेल बताऊंगा। आपको शेयर्स भी बताऊंगा, मेरे फेवरेट शेयर्स भी बताऊंगा। मैं आपको मेरे फेवरेट शेयर्स बताऊंगा जहां पे मैंने पैसा लगा के रखा है, समझ रहे हो? और मैं आपको बारीकियां बताऊंगा। चलो शुरू करते हैं आज के सेशन को, लेकिन उससे पहले पैसे से पैसा कैसे कमाएं, यही आज का हमारा टॉपिक है। लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहता हूं आप लोगों से कि कितने लोग हैं यहां पर। 16,000 लोग यहां पर देख रहे हैं। मैं चाहता हूं कि आप लोग, कितने लोगों ने लाइक किया है? 15,000 लोग अभी तक इसको लाइक कर चुके हैं। मैं चाहता हूं कि यहां पर लाइक इतने ठोको कि आज जो एवरेज और बिलो एवरेज वाले लोग हैं, जिनके पास घर में तंगी है पैसों की, वो समझें कि एक सोने की खदान है, आज से शुरू करेंगे तो कहीं ना कहीं पहुंच के हम लोग पैसा कमा लेंगे। आज मैं आपको तरीका बताऊंगा, याद रखिएगा तरीका समझना भी जरूरी है। ये खेल इतना आसान नहीं है, लेकिन अगर खेल के रूल समझ लिए जाएं तो खेल बहुत आसान है और हर एक आदमी पैसा कमा सकता है। जब यूएस की 55% जनता यहां पर शेयर मार्केट में पैसा लगा के वो पैसा कमा सकते हैं, तो हम लोग 3% पे ही क्यों हैं? इतनी बड़ी खदान और 3% लोग सिर्फ उसका मजा ले रहे हैं।
तीन परसेंट भी नहीं ले रहे, तीन परसेंट के बाद तो डीमेट अकाउंट है। मजे कितने ले रहे हैं पता है? एक परसेंट लोग मजे ले रहे हैं क्योंकि उनको पता है। तो चलो आज इसके बारे में बात करते हैं और मैं चाहता हूं आप लोगों को, मैं आपके चैट्स खोलता हूं, आप में से कितने लोग हैं जो कि इस अमीर बनने के इस तरीके को जानना चाहते हैं। और मैं आपको बारीकियां बताऊंगा, just write down in chat section कितने लोग हैं जो कि अमीर बनने के इस तरीके को जानना चाहते हैं। मैं बहुत सारी स्टोरीज आप लोगों के साथ वैसे शेयर करता ही हूं, मैं आज आप लोगों को बारीकियां बताऊंगा। जल्दी से बताओ कितने लोग हैं जो अमीर बनने के इस तरीके को जानना चाहते हैं। और एक बात गांठ बांध लेना, आप जिस भी उम्र में हो आप शेयर मार्केट में आकर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ये इन्वेस्टमेंट है जो आपको कुछ ना कुछ देके जाएगी, आज नहीं तो कल, आप नहीं तो आपके बच्चे। मैं बता रहा हूं ये नॉलेज जो आप आज ले रहे हो, अगर आप में रिस्क उठाने का दम नहीं है, अपने बच्चों को मत रोकना। आज मे भी हो सकता है आप, आप क्यों रिस्क क्यों नहीं उठा रहे, क्योंकि आपके पापा ने हमेशा ये बोला शेयर मार्केट जुआ है, शेयर मार्केट से दूर रहो, ऐसे ऐसे बोला जाता था, मुझे भी बोला गया था। आपके पापा ने बोला भूल जाओ, ठीक है, आपको अपने बच्चों को नहीं बोलना। इसलिए आज का सेशन बड़े ध्यान से देखना। और एक और बात गांठ बांध लो, आज के सेशन को जो पूरा देखेगा उसको ही समझ में आएगा कि शेयर मार्केट से पैसा कैसे कमाना है। यह सिंपल तरीका आपको बताऊंगा, एक एक चीज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, सेक्टर बताऊंगा, शेयर बताऊंगा, मेरे फेवरेट शेयर बताऊंगा और बहुत कुछ बताने वाला हूं जो आज के पहले तक यूट्यूब की किसी हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ होगा। तो इस सोने की खदान को आज ए टू मोटिवेशन इस चैनल पे खोला जा रहा है और मैं चाहता हूं कि हर एक छोटा हो बड़ा हो, उम्र कम हो ज्यादा हो, फर्क नहीं पड़ता, ये नॉलेज आज आपके काम आएगी। अरे कोई कहेगा मैं तो 11 साल का ही हूं, 12 साल की हूं, मैं क्या सीख के करूंगा। भाई साहब वॉरेन बफेट 11 साल की उम्र में पैसा लगाना शुरू किया था शेयर मार्केट में। कितनी की संपत्ति के मालिक हैं मालूम है आपको? 10,000 करोड़ की संपत्ति, इससे भी ज्यादा की संपत्ति के मालिक हैं वो। मैं शायद कम बोल रहा हूं, उसकी ए, एक लेकर आया उसकी भी स्लाइड में आपको दिखाऊंगा। बट इतना पैसा, और वो कोई अमीर बाप की औलाद नहीं थे Warren Buffett by the way. 11 साल की उम्र में कोई बच्चा पैसा लगा रहा है शेयर मार्केट में और कमा रहा है, जहां पर बाकी लोग क्या कर रहे थे 11 साल की उम्र में, क्या कर रहे थे? दूध पी रहे थे, अंगूठा चूस रहे थे। समझ रहे हो? इस टैबू को तोड़ेंगे आज। और आज आप लोगों को याद रखना इस बात का कि चाहे मेरे पापा ने मुझे रोका हो, लेकिन मैं अपने बच्चों को नहीं रोकूंगा, और मैं भी लगाऊंगा और अपने बच्चों को भी सिखाऊंगा कि किस तरह से ये जुआ नहीं है, ये कला है। इन्वेस्टमेंट करना एक कला है, एक आर्ट है। इसके लिए इसको थोड़ा सा अगर आप पढ़ लेंगे तो आपकी जिंदगी संवर जाएगी। एक तरह की शिक्षा है, एक तरह की एजुकेशन है। ये तो यूएस के मार्केट में लोग पचपन, ये पचपन प्रतिशत तो मैं आपको आ, ये जो डेटा है बेसिकली वो एक्टिव अकाउंट्स हैं जो कि हर दिन शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं, यूएस में ऑलमोस्ट 80% लोग हैं जिनके पास डीमेट अकाउंट है और वो ट्रेडिंग करते हैं साल में कभी ना कभी।
और हम लोग तीन प्रतिशत। तो आज मैं वो टैबू खोलूँगा, वो रास्ता खोलने जा रहा हूँ। और एक बात याद रखना, पूरे सेशन को देखोगे, मैं आपके साथ खड़ा हूँ, आपको सिर्फ देखना है, मैं बोलूँगा, एनर्जी मेरी जाएगी, मैं सीक्रेट खोलने वाला हूँ, क्योंकि मैं बहुत नीचे से निकल के इन अमीरों की, सच बता रहा हूँ, बहुत नीचे से निकल के इन अमीरों की अमीरियत के रूल सीख के, इनके राज जान के अब मैं अबव एवरेज में पहुँचा हूँ। मेरी हिस्ट्री जो जानते हैं ना, वो बहुत अच्छे से जानते हैं, जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं। तीन बार जो आदमी मैंने लोन लेके पढ़ाई की है, तीन बार मैं बैंक करप्ट हो गया हूँ। कहाँ पैसा था? शेयर मार्केट के नाम पर हमें बोला जाता था कि ये तो जुआ है, दूर रहो, एवरेज फैमिली में जाओ, नौकरी करो, नौ से लेके पाँच तक। आज भी मेरे मेरे फैमिली में मेरा एक छोटा भाई है, ठीक है, कजन ब्रदर है, उसकी बैंक में नौकरी लगी थी, तब मैं बेरोजगार था, मैं आपको बताता हूँ, तब मैं बेरोजगार था और उसकी बैंक में नौकरी लग गई थी, सारे बैंक में नौकरी, एक बैंक में वो कैशियर बन गया, ठीक है, अभी शायद मैनेजर होगा, वो बैंक में कैशियर या मैनेजर बन गया, मैं बेरोजगार था। भाई साहब सच बता रहा हूँ, सारी फैमिली में दूर दूर तक वाह वाह होगी, और बैंक में मैनेजर बन गया, बैंक में मैनेजर बन गया, बैंक में मैनेजर बन गया, चालीस हजार सैलरी है, चालीस हजार सैलरी है, पैसे ही पैसे गिनेगा, पैसे ही पैसे गिनेगा, सारे जगह पे वाई वाई होगी। अरविंद अरोड़ा क्या करता है? बेरोजगार है, क्या करता है? कुछ नहीं करता। किसकी जिंदगी बनी? वो बैंक में मैनेजर बन गया, समझ रहे हो? मतलब बैंक में मैनेजर बनना it's like a big deal, बहुत बड़ी डील थी। तो मैं सोचता था यार क्या चालीस हजार की नौकरी बैंक में मैनेजर, और पूरी आगे से लेके पीछे तक सारी पुश्तें उसकी सेट हो गई भाई साहब, इतना गुणगान गाया जा रहा है। दुख भी होता था कि यार मतलब उसकी प्रोग्रेस से मैं खुश था, लेकिन ये मत सोचो ना कि बैंक मैनेजर बन गया मतलब लाइफ सेट है, इससे ऊपर कुछ चाहिए ही नहीं। मेरे तो अरमान कुछ और थे, बेरोजगार घूम रहा था तो क्या हो गया, रस्ते तो ढूंढ रहा था। और आज मैं आपको बताता हूँ, पिछले चार साल में मैंने उतना कमाया है जितना शायद वो जिंदगी भर नहीं कमा पाएगा। अब बात करो, पिछले चार साल में मैंने उतना कमाया है जितना वो जिंदगी भर बैंक मैनेजर रह के नहीं कमा पाएगा। मैं आपको एक और सच्चाई बताता हूँ, अमीरों की ये सारे रूल सीख के मैं आपको एक और बात बताता हूँ। जिस बैंक में मेरा अकाउंट है उस बैंक का मैनेजर, मुझे बैंक जाने की जरूरत नहीं है। आज मैं उस पोजीशन पे पहुँच गया हूँ, मैं इसका गुमान नहीं कर रहा हूँ, मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ इसको ईगो के साथ मत लेना, सिर्फ एक सच्चाई बता रहा हूँ। अगर मेरे जैसा लोअर क्लास मिडिल क्लास लड़का यहाँ तक पहुँच सकता, आप लड़का तो नहीं कह सकते हो, एक एक आदमी, अभी लड़के से आदमी बन गया हूँ मैं, सो वो आदमी अगर यहाँ तक पहुँच सकता है तो आप भी पहुँच सकते हो। सिर्फ अमीरियत और अमीर बनने के रूल्स को सीखो। मैं बैंक नहीं जाता हूँ, बैंक के मैनेजर आज मेरे घर पे आते हैं। जी हाँ, वो रिक्वेस्ट करते हैं मुझसे। यह है सच्चाई आज की। तो पैसे से पैसा बनाने का एक ये रास्ता है जो आपको कोई नहीं बताने वाला। आजकल लोग बताने लगे हैं थोड़ा बहुत, लेकिन आपके अंदर के डर को मैं निकालने जा रहा हूँ, क्योंकि आज भी अगर किसी को पूछोगे ना तो वो यही कहेगा नहीं अपने रिस्क पर पैसा लगाना। तो जब रिस्क की बात करने लगते हैं तो हम डर जाते हैं, तो वो डर निकालूँगा आज आपके दिमाग से, ठीक है? कोई डरने की जरूरत नहीं है। मैंने कहाँ से सीखा? मैंने कहाँ से सीखा? यूट्यूब से।
मैंने बारीकियां सीखी, ऐसा नहीं मेरे साथ नहीं हुआ। येस बैंक में, मैं वैसे बोलना नहीं चाहिए था बट मैंने बोला, येस बैंक में मैंने आ, मेरे को बहुत अच्छा बैंक लगता था, मैंने उसमें पैसे इन्वेस्ट किए, लेकिन वो गिरता चला गया। मतलब एक बार वो चार सौ रुपए पर था तो मुझे वो कोई नब्बे रुपए सौ रुपए के करीब मिल रहा था, मैंने खरीद लिए और मुझे लगा बहुत अच्छा बैंक है, क्योंकि येस बैंक में हमारे काफी लोगों के अकाउंट थे, तो मैंने उसमें पैसे इन्वेस्ट कर दिए। मैं नया नया था, मैंने अभी अभी और डीमेट में अकाउंटिंग में ढाई साल, दो ढाई साल में शुरू किए, अभी तो बहुत अच्छा पोर्टफोलियो हो गया मेरा। तो जब मैं शुरू शुरू में था, मेरे को येस बैंक पे यकीन था, मैंने उसके बहुत सारे शेयर खरीदे। बाद में पता लगा कि वो वो सौ रुपए से नब्बे हुआ, मैंने और खरीदे, नब्बे से अस्सी हुआ, मैंने और खरीदे, नब्बे से अस्सी से सत्तर हुआ, मैंने और खरीदे, मैंने कहा खरीदो भाई और सस्ता हो रहा है। बाद में वो तेरह रुपए पर आ गया, पूरी तरह से डूब गया। अब वहां से क्या है ना, डर के लोग भाग जाते हैं। ये स्टोरियां सब सुनाएंगे, लेकिन मैं आपको एक और बात बताऊं, येस बैंक के पैरेलली मैं एसबीआई बैंक में भी पैसा लगा रहा था। मेरा एक फेवरेट शेयर है, आज मैं आपको फेवरेट शेयर बताने वाला हूं, तो एसबीआई बैंक मेरा फेवरेट शेयर है। मैं येस बैंक के साथ एसबीआई बैंक में भी पैसा लगा रहा था। आज येस बैंक से डबल पैसा मेरा एसबीआई में लगा हुआ है, और वो एसबीआई का पैसा कितना हो चुका है, तीन, मतलब अगर बोले डबल लगाया था तो जितना भी पैसा वो डेढ़ गुना हो चुका है। क्योंकि तब मैंने बहुत सस्ते में खरीदा था, तब बहुत सारे बैंक के शेयर्स गिर रहे थे, तब येस बैंक का शेयर गिर रहा था तो एसबीआई बैंक का शेयर भी खरीद रहा, गिर रहा था, मैंने एसबीआई बैंक के शेयर्स भी खरीदे। अब आपको डर वाली चीज बताएगा, हाँ येस बैंक गिर गया, लेकिन मैं आपको यह भी बता दूं कि जितना मेरा नुकसान येस बैंक में हुआ था उससे डबल फायदा मुझे एसबीआई बैंक में हुआ आज। क्योंकि आज एसबीआई बैंक का जो मैंने बहुत सस्ते में खरीदा था, एसबीआई बैंक का आज शेयर कम से कम कितने का, चार सौ तीस रुपए पे ट्रेड कर रहा है, और मैंने बहुत सस्ते में खरीदा था, तो मेरा वो लॉस कवर हो गया। मैं आज बहुत अच्छे प्रॉफिट में चल रहा हूं। ये स्टोरियां कोई नहीं बताएगा क्योंकि आपको सब डरा के रखना चाहते हैं, मत आओ मत आओ मत आओ, अरे आओ, मजा आता है। और अब आपको सवाल ही उठते हैं पैसे कहां से लाए, मैं आपको बताऊंगा पैसे कहां से लाए। यही तो एक सबसे बड़ी समस्या है ना, हम तो, हमारे पास तो एवरेज फैमिली है, बिलो एवरेज है, पैसे कहां से लाएं। मैं आपको आज बताऊंगा पैसे कहां से लाएं। तैयार हो तुम लोग? तो ना लास्ट में जब ये सेशन खत्म हो रहा हो ना, लास्ट में जिसको सवाल पूछना हो कि सर पैसे कहां से लाए, वो तो बताओ शेयर मार्केट में लगाने के लिए, मैं बताऊंगा। तो अपना जो सवाल है याद रखना, मैं टेक्निकल टीम से कहना चाहता हूं, मेरे को याद दिला देना, जो लोग ऐसा पूछना चाहते हैं कि शेयर मार्केट में लगाने के लिए पैसा कहां से लाएं, अरविंद अरोड़ा बताएगा तुम्हें पैसा कहां से लाएं। तो चलो आज के सेशन को शुरू करते हैं। अमीर बनने को सब लोग तैयार हो तो ध्यान से सुनना जो बोलना बोलने की कोशिश कर रहा हूं। तो इनके बारे में आज डिस्कशन करेंगे और आप मेरे ख्याल से सारे लोग तैयार हैं, पैसे से पैसा कैसे बनाएं उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। चलिए हम्म तो सबसे पहले तो ये तो मैं बाद में बताऊंगा आपको, चलो मैं पहले ही बता देता हूं, कहे कहे कि पैसा कहां से लाएं उसके बारे में खैर अपन डिस्कशन करते। तो चलो सपोज करते हैं कि आपके पास पैसा है थोड़ा बहुत, मान लो आपके पास आपके हजार रुपए भी सैलरी है, सौ रुपए होंगे, हजार रुपए सैलरी है, नौ सौ रुपए खर्च कर दिए होंगे, सौ रुपए होंगे, कुछ तो होगा जो भी आपके पास पॉकेट में है, ठीक है। अपन तो मिनिमम से शुरू करते हैं क्योंकि मैं जानता हूं सौ रुपए भी बहुत बड़ी बात होती है। अगर आप मिनिमम रुपए पर भी हो तो देखो, अगर आपके पास पैसे हैं, ठीक है, जरूरत आपकी पूरी हो चुकी है, तब उसके बाद अगर थोड़े बहुत अगर आपने सेव किए हैं तो वो सेव्ड पैसे कहां लगाएं, ये सवाल उठता है। तो सेव्ड पैसे कहां कहां लगाए जा सकते हैं? एक तो आप लगा सकते हो बिजनेस में। अब बिजनेस में थोड़े पैसों से काम ही नहीं चलता, प्रॉब्लम ये है, ठीक है। अब मैं एक बता देता हूं, पर वैसे ये बात, अगर आपके पास पैसे हैं तो आप बिजनेस लगाओ, बिजनेस में लगाओगे, ये रिस्की बहुत ज्यादा है, लेकिन इसके रिटर्न का कोई मुकाबला ही नहीं है। अगर वो बिजनेस चल पड़ा तो इसके रिटर्न का कोई मुकाबला नहीं है। इसका मतलब बिजनेस सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल है अगर आपको अपने आप पे यकीन है और अगर आप हाई रिस्क उठाने को तैयार हो तो। लेकिन हर किसी में यह मादा नहीं होता, क्योंकि बिजनेस के लिए रिस्क भी बड़ा होता है, डिफिकल्टी भी ज्यादा होती है। क्यों? एक तो बिजनेस का आइडिया सेलेक्ट करो, फिर उसमें इन्वेस्टमेंट अच्छा खासा होता है, सौ रुपए से तो काम चलेगा नहीं, है ना। सौ रुपए से काम चल भी सकता है अगर हम लोग यही सोचें कि चलो चाय चाय की थड़ी खोल लेते हैं, चाय की थड़ी में क्या लगता है, मतलब थोड़ा बहुत इधर से उधार लिया तो चल सकता है, but that is a small business. But again बड़े बिजनेस के लिए आपको बड़ी टीम चाहिए, ठीक है, आपको इनकी बारीकियां पता होनी चाहिए, रिस्क बहुत ज्यादा है और पैसा भी थोड़ा ज्यादा चाहिए, तो बिजनेस वाला काम तो बनेगा नहीं हाल फिलहाल तो। और बिजनेस ऐसी चीज है, बाहर निकल के कोई ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हो तो अलग बात है, पर बिजनेस के रिटर्न का कोई मुकाबला नहीं है। लेकिन बिजनेस में रिस्क बहुत ज्यादा है, रिटर्न ज्यादा है तो रिस्क भी बहुत ज्यादा है, समझ रहे हो। तो और इतना समय भी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है बिजनेस में, समय भी बहुत लगता है, इतना तो समय हमारे पास है ही नहीं, इतना टाइम कैसे देंगे। अब दूसरी चीज पर आते हैं, if you have money you can invest that money, आप उस पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हो। तो बिजनेस तो भूल जाओ, इन्वेस्टमेंट पे आ जाओ, यही हमारा टारगेट है। इन्वेस्ट मनी, आपने पैसा लगा दिया, भूल जाओ, आपको समय नहीं देना उसके बाद, समझ रहे हो। अब इन्वेस्टमेंट कहां कहां होती है जरा आप समझो। सबसे पहले तो इफ यू हैव मनी, अगर आपके पास एक्स्ट्रा अमाउंट है, आप क्या कर सकते हो, आप एफडी में डाल दो, आरडी में डाल दो, पीएफ में डाल दो। ये ऐसी चीजें हैं जिनमें सबसे कम रिस्क होता है, कोई रिस्क नहीं है, मतलब ना के बराबर रिस्क होता है, अनलेस अनटिल आपका जो बैंक है वही डूब गया तो अलग बात है, अदरवाइज इसमें कोई रिस्क नहीं है। आपको वो बोलेंगे आजकल तो वैसे एफडी में बहुत कम रिटर्न मिलते हैं, एचडीएफसी मैं बात करूं या फिर आईसीआईसीआई की बात करूं, जो भी बैंक है, पांच परसेंट की रिटर्न है टोटली। जो पैसा दोगे उसका पांच परसेंट साल भर में आपको रिटर्न मिलेगा, बहुत कम रिटर्न है। इससे ज्यादा तो इन्फ्लेशन है, इससे ज्यादा तो महंगाई हो चुकी है, तो वो रिटर्न ना के बराबर है। हाँ, इसमें लो रिस्क है, ठीक है, लेकिन सॉरी, हाँ रिस्क लो है, रिस्क फ्री है, लेकिन रिटर्न भी अच्छे नहीं मिलते हैं। एफडी में अगर आपने पैसा रख रखा है, ठीक है, सहूलियत के हिसाब से आपको काम आ जाता है, वो ऐसा रखा है कि चलो मुसीबत में काम आएगा, ठीक है, बट अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसा फिर आपने रख रखा है तो वो कुछ नहीं करने वाला, एफडी आरडी से कुछ नहीं मिलता, ठीक है, बहुत कम रिटर्न्स होते हैं। इसके अलावा आप गोल्ड और प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हो। अरे यार गोल्ड और प्रॉपर्टी तक के पैसे होते तो बात ही क्या थी, हमारे पास इतने पैसे ही नहीं है। गोल्ड और प्रॉपर्टी की इन्वेस्टमेंट के साथ प्रॉब्लम यह है कि बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है। गोल्ड के लिए कहां से पैसा लाएं, इतना तो महंगा हो रखा है। प्रॉपर्टी के लिए कहां से पैसा लाएं, प्रॉपर्टी कोई आ जाएगी क्या सौ रुपए में? नहीं आएगी। तो ये भी इन्वेस्टमेंट की एक एरिया है, but in that case time consuming है और एक्सपेंसिव बहुत है। इतना पैसा कहां से लाएंगे हम लोग, इतना पैसा है ही नहीं हमारे पास। फिर तीसरा सेक्टर कौन सा है? म्यूचुअल फंड। हाँ, ये जो ये अब अब आप आ गए हो शेयर मार्केट में। शेयर मार्केट में एक ये थोड़ा सा थोड़ा कम रिस्क वाला काम है। यहां पर शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट हो रही है बट म्यूचुअल फंड के थ्रू हो रही है। ये लेस रिस्की है एज कंपेयर टू डायरेक्ट आप जो शेयर खरीदते हो, लेकिन यहां पर एवरेज एवरेज रिटर्न्स मिलते हैं। अगर आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हो, एसआईपी कर रखी होगी बहुत सारे लोगों ने, तो यहां से जो रिटर्न मिलते हैं वो मैक्सिमम कितने होंगे, सात परसेंट से लेके पंद्रह अठारह परसेंट तक रिटर्न मिलता है, इससे ज्यादा रिटर्न नहीं होता। अठारह परसेंट मिल गई तो वैसे बहुत बड़ी बात है, बट यहां पर इतना रिटर्न नहीं है। बट यहां पर आप थोड़े पैसों से भी काम चल सकता है। अगर आप सौ रुपए हो तो भी आप म्यूचुअल फंड में लगा सकते हो। लेकिन अगर वही सौ रुपया अगर आप में रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी है और अगर आप शेयर मार्केट में लगाते हो डायरेक्टली, तो यहां पर आपको रिटर्न भी अच्छे मिलते हैं। तो आप जरा समझो, इफ यू हैव मनी तो बिजनेस से अच्छा कुछ नहीं हो सकता, बट उसके लिए स्किल चाहिए। इतना तो हमारे पास टाइम है नहीं। लेकिन इन्वेस्टमेंट के चार तरीके हैं, एक दो तीन चार। इसमें भी ये तो किसी काम का नहीं है क्योंकि रिटर्न से ज्यादा तो पैसा बर्बाद हो रहा है, इसमें बहुत पैसा चाहिए तो ये भी किसी काम का नहीं है। बचे दो, एक म्यूचुअल फंड जिसमें ज्यादा रिटर्न नहीं मिलते, लेकिन ये इसमें रिस्क ज्यादा है लेकिन रिटर्न बहुत अच्छा मिलता है अगर आपने ढंग से समझ के लगा लिया तो। Overall we are talking about investment, we are talking about share market directly. मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है म्यूचुअल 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 फंड्स में पैसा लगाने का। आप इच्छा हो तो आप लगा सकते हो, मैं ये नहीं कह रहा हूं, अच्छे होते हैं, रिटर्न इतने ज्यादा नहीं, मजा नहीं आता। शेयर मार्केट में डायरेक्टली जब आप पैसा लगाते हो, you will enjoy that as well. कैसे एंजॉय करोगे that I will tell you, don't worry. पैसा घटता है बढ़ता है, कहां से पैसा आएगा ना उसके बारे में बताऊंगा तो फिर आपको मजा भी आएगा, तो पूरे ध्यान से देखना। तो ओवरऑल बात यही है, एफडीआरडी में कुछ नहीं रखा, गोल्ड प्रॉपर्टी बहुत महंगी है, अपने बस की बात नहीं है। थोड़ा बहुत पैसा उसको कहां डालें, या तो म्यूचुअल फंड में या शेयर मार्केट में। शेयर मार्केट में डालोगे उसके लिए आपको जिगरा चाहिए, और शेयर मार्केट डालोगे अगर उसके लिए जिगरा चाहिए तो चलो जिगरे वाले बंदे से मिलवाता हूं। नाम है वॉरेन बफेट। दुनिया का सबसे अमीर आदमी की लिस्ट में हमेशा हर बार इस बंदे का नाम आपने सुना होगा। ये बंदा 11 साल की उम्र में इस बंदे ने शेयर मार्केट में पैसा लगाना शुरू किया है। ये अगर आप कोई भी शेयर मार्केट में डील करता है उसको वॉरेन बफेट के बारे में जरूर पता होगा, और डेफिनेटली वो इस, ये जो है ना इनको गुरु मानता होगा, क्योंकि ये पूरे दुनिया में शेयर मार्केट में I think I can say कि ये बहुत बड़े मेंटर हैं, बहुत बड़े गुरु हैं। लोग इनसे इन्वेस्टमेंट की बारीकियां सीखते हैं। जरा शेयर मार्केट में ये जो इन्वेस्टमेंट की ये जो महारथी हैं इनकी वर्थ देख लो।
Ten thousand nine hundred forty crore dollars, बेटा डॉलर्स लगे हुए हैं पीछे, ध्यान रखना, इतनी वर्थ है इनकी सिर्फ शेयर मार्केट में पैसा लगा के। इन्वेस्टमेंट 11, जब 11 की एज के थे तब शुरू किया था। 1965 में ये बर्कशायर हैथवे, जो इनकी खुद की अभी कंपनी है, अभी कंपनी है लेकिन 1965 में तो नहीं थी, उन्होंने उसका शेयर 15 डॉलर में खरीदा था, 15 डॉलर में। आज उसका शेयर 4 लाख डॉलर है, एक शेयर की कीमत 4 लाख डॉलर। भाई साहब 70 से मल्टीप्लाई करो, कसम से कह रहा हूं जीरो भर जाएगी तुम्हारी कॉपी, इतने जीरो लगेंगे पीछे। 15 डॉलर का शेयर जो 1965 में खरीदा था वो 4 लाख डॉलर का एक शेयर है। हिसाब लगाओ कि कितनी प्रॉपर्टी है। चलो अब ये तो आप कहोगे सर अंग्रेजों की बात कर रहे हैं, अंग्रेजों से हमें क्या लेना देना, वो तो यूएस में पैसा लगाते हैं, गोरे लोग हैं, चिट्टे लोग हैं, हमें हमारे बताओ, इंडियन वाले बताओ, है ना, एकदम आपके जैसे बताओ। तो चलो मेरे जैसे बताता हूं, इंडिया के वॉरेन बफेट से मिलो, इंडिया के वॉरेन बफेट। और ये कोई ऐसे नहीं था कि बहुत ही पैसे वाले परिवार से थे तब से, ऐसा कुछ नहीं है। नाम क्या है? राकेश झुनझुनवाला। इंडिया में अगर कोई इन्वेस्टमेंट है इनको नहीं जानता, सवाल ही पैदा नहीं होता। राकेश झुनझुनवाला को हर कोई जानता होगा। नेटवर्थ कितनी है? 430 करोड़ डॉलर्स में बात कर रहा हूं, ठीक है। क्या किया इन्होंने 1900, वैसे कहते हैं इन्होंने सिर्फ 5000 रुपए में शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट शुरू की थी, लेकिन इनकी अच्छी डील बताता हूं। 1986 में ऑलमोस्ट तभी इन्होंने शुरू किया था। 1986 में उन्होंने टाटा टी के सिर्फ तीन महीने के लिए, सिर्फ तीन महीने के लिए शेयर खरीदे। एक शेयर कितने में खरीदा था? तैंतालीस रुपए का। वही शेयर सिर्फ तीन महीने में 143 का हो गया, एक शेयर 143 का। तब उन्होंने कितने रुपए लगाए थे? सवा दो लाख। और वो सवा दो लाख रुपए तीन गुना हो गए थे तीन महीने के अंदर। पूरे दुनिया में घूम लो, ऐसा कोई तरीका बताओ जिसमें आपके पैसे तीन महीने में तीन गुना हो जाए, कोई नहीं है सिवाय हवा हवाई के, है ना, मतलब इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूं। तो ये सवा दो लाख के सवा सात लाख रुपए कमाए थे, फिर उसके बाद वो रुके ही नहीं। एक और बड़ा गेम खेला उन्होंने, वैसे गेम बहुत सारे खेले इन्होंने। 2002 में, 2002 और 2003 में उन्होंने टाइटन कंपनी के शेयर खरीदे, एक शेयर तीन रुपए का। टाइटन कंपनी का 2002 में एक शेयर तीन रुपए में मिल रहा था। आज भी शेयर मार्केट में ऐसे बहुत सारे शेयर्स हैं जो कि आपको पेनी शेयर्स है, 50 पैसे में भी शेयर मिल जाएगा, यानी कि 100 रुपए में आप 200 शेयर खरीद लोगे। लेकिन वो कंपनी में आपको विश्वास होना चाहिए कि वो बढ़ेगी क्या, मतलब 50 पैसे के 75 पैसे भी होगी तो आपका पैसा बढ़ गया। तो आपको रिस्क उठाना और उसके बारे में पता कैसे करना मैं आपको बताऊंगा। बट सस्ते शेयर बहुत होते हैं, आप ऐसा मत सोचो कि 100 रुपए में तो क्या ही आएगा। भाई साहब रुको, 100 रुपए में बहुत सारी ऐसी कंपनी जिनके हजार शेयर भी आ सकते हैं। आपको 5 पैसे, 10 पैसे, 15 पैसे के शेयर मिल जाएंगे कंपनियों के, 50 पैसे, 25 पैसे के शेयर मिल जाएंगे, हैं, लेकिन रिस्की हैं। तो वहां पर पैसा गलत है, मतलब अगर आप रिस्की है, अगर आप अपने आप पे विश्वास रखते हो तो लगाओ, अदरवाइज मत लगाओ। तो चलो, इन्होंने क्या किया, अपने आप पे विश्वास रखा, तीन रुपए का एक शेयर टाइटन का, वो शेयर आज पंद्रह सौ रुपए का हो गया है। 2002 2003 की बात है, आज 2021 चल रही है। टाइटन कंपनी का शेयर जाके देख लो, पंद्रह सौ रुपए का शेयर है। उन्होंने तब कितने खरीदे थे? 18 करोड़ के शेयर खरीदे थे, 18 करोड़ रुपए के शेयर खरीदे थे, तीन रुपए का एक, मतलब 6 करोड़ शेयर खरीदे थे। आज उसकी कीमत लगभग साढ़े तीन से चार हजार करोड़ रुपए हो गई है। मतलब 18 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए, 21 साल में वो 18 करोड़ साढ़े चार, चार साढ़े चार हजार करोड़ रुपए हो चुके हैं। और रिसेंटली इन्होंने 22 लाख शेयर उनमें से बेचे हैं, अभी रिसेंटली बाईस लाख सत्तर हजार शेयर बेचे हैं, और वो भी उन्होंने कितने रुपए में बेचे हैं? तीन सौ चौवालीस करोड़ रुपए में बेचे। हिस्ट्रियां पकड़ो भाई साहब, पैसा देखोगे तभी समझ में आएगा कि लोग क्या कर रहे हैं। विजय केडिया, नेटवर्थ 300 करोड़ रुपए। क्या किया इन्होंने 1990 में? ये थोड़ा सा वो दौर है जहां पर 1992 आपने देखा होगा, 1992 स्कैम, मतलब उस, उस टाइम के दौर की बात है। 1990 में पंजाब ट्रैक्टर के शेयर खरीदे, तीन साल होल्ड करके रखे, तीन साल में पैंतीस हजार रुपए लगाए थे, उनको ये दो लाख दस हजार रुपए मिल गए, तीन साल में छह गुना हो गई। अब वही दो लाख दस हजार रुपए उन्होंने किसमें लगा दिए? एसीसी में। एक शेयर एसीसी का उस टाइम पे तीन सौ रुपए था, वो तीन सौ रुपए वाला शेयर दो साल के अंदर ही तीन हजार रुपए का हो गया, यानी पैसा दस गुना हो गया। दो लाख रुपए लगाया था, इक्कीस, दो लाख दस हजार रुपए लगाया था, इक्कीस लाख रुपए कमाया उन्होंने, विजय केडिया। और आज नेटवर्थ तीन सौ करोड़। जब जिसको पता लग जाता है कि शेयर मार्केट में बहुत पैसा है, फिर वो नहीं रुकता, फिर उसको लगता है कि यहीं रहना है अपने को, यहीं से पैसा कमाना है। एक और पे पकड़ो, यह है पोरिंजू, इनकी खुद की इन्वेस्टमेंट फर्म है, ये काफी लोगों के पैसे इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन खुद भी बहुत अच्छे इन्वेस्टर है। 2013 में इन्होंने फोर्स मोटर्स का शेयर खरीदा था जो चार सौ बीस रुपए का था, आज वो तीन हजार रुपए का। आप अंदाजा लगाओ कि कितना पैसा कमाया होगा। ऐसी उन्होंने यहां पर ये वोक हेड्स, इनका भी शेयर खरीदा एक सौ पच्चीस रुपए का, वो दो हजार रुपए का हो गया। तो ऐसे करके और एग्जाम्पल, ये सारे इंडियन है। अब आ जाओ, ये है बहुत बढ़िया डी मार्ट, इनकी खुद की कंपनी लिस्टेड है, रमेश दमानी, जानते हो इनको? ग्यारह सौ करोड़ की वर्थ है इनकी। इनका देखो इन्होंने क्या किया, ये कोई जुआ नहीं है, इन्वेस्टमेंट है, समझदारी है, जो कर लेता है उसको पता लगता है। उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक उन्होंने इंफोसिस के शेयर होल्ड करके रखे छह साल। दस लाख रुपए लगाए थे इंफोसिस कंपनी में, मेरे भी शेयर हैं, इंफोसिस कंपनी मेरी फेवरेट है, मैंने उसका शेयर बहुत ऑलमोस्ट पांच सौ छह सौ रुपए के करीब था तब खरीदा था, आज भी उसकी कीमत तेरह सौ रुपए। बहुत बढ़िया कंपनी है, फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, मेरा फेवरेट शेयर है इंफोसिस। मैं अपने फेवरेट शेयर बताऊंगा आपको, तो मेरा इंफोसिस मेरा फेवरेट शेयर है। टीसीएस हो गया, इंफोसिस हो गया, विप्रो हो गया, these three companies are really good. आज वो इंफोसिस का शेयर आप जरा सोचो, दस लाख रुपए लगाया था, समझ रहे हो, छह साल के अंदर वो सौ करोड़ रुपए हो गया। अब आप अंदाजा लगाओ, सौ एक्स, हंड्रेड एक्स की ग्रोथ हो रही है, समझ रहे हो। अब आ जाओ और रामदाऊ अग्रवाल, बारह सौ करोड़ की इनकी नेटवर्थ है। क्या किया इन्होंने? हीरो मोटोकॉर्प बहुत बढ़िया, ये मेरी फेवरेट कंपनी है, सबकी फेवरेट कंपनी है ये। इंफोसिस मेरी बात नहीं है, सबकी, मेरे पास भी इसके शेयर है। हीरो मोटर को तीस रुपए का एक शेयर था, आज छब्बीस सौ रुपए का शेयर है। अब अंदाजा लगाओ, दस लाख रुपए लगाए थे, आठ, एट पॉइंट सिक्स करोड़ रुपए उनको मिले। अब अंदाजा लगाओ जरा कितना पैसा हो रहा है। कैलकुलेशन में मत जाना, पैसों पे जाना कि पैसे किस तरह से मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तीस रुपए का शेयर छब्बीस सौ रुपए का हो गया, एटी सिक्स एक्स की ग्रोथ हुई उन्नीस सौ पिचानवे से आज तक उन्होंने होल्ड करके रखे अपने पास, दिया ही नहीं है, है ना। और तो फाइनली ये एग्जाम्पल है, और अभी मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल एक, एक बाहर के बंदे का दिया था, वो वॉरेन बफेट, उनका एग्जाम्पल देना जरूरी है, वो मेंटर है, लेकिन बाकी सारे एग्जाम्पल इंडियंस हैं। और पता है ये इंडियंस कौन है? इनको शेयर मार्केट का पता है कि ये बहुत बड़ी सोने की खदान है, तो ये वही दो लोगों में से एक है, स्पेशली राकेश झुनझुनवाला, समझ रहे हो? ये उन लोगों में से एक है जो कि खदान के पास खड़े हैं, जिनको पता है कि खदान हिलेगी, सोना निकलेगा, खड़े रहो। ये वही लोग हैं, और हम लोग डर के भाग जाते हैं। और ये कोई जन्मजात अमीर नहीं थे, समझ लेना इस चीज को। तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिए। तो फाइनली ये रिस्की नहीं है भाई साहब, रिस्की नहीं है, इसके लिए रिसर्च की जरूरत है। तो क्या चीजों की जरूरत है, चलो इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो मेजर स्टॉक एक्सचेंज इंडिया में थोड़ी बहुत इसका अंदाजा होना चाहिए आपको। बीएसई बहुत बढ़िया, बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज सब जानते हैं। जो भी शेयर्स लिस्टेड है वो यहां पर है। ऑलमोस्ट 50 मेजर कंपनियों के शेयर्स यहां पर लिस्टेड है। यहां पर आप इन कंपनियों में, बीएसई की कंपनियों में पैसा लगाते हो। एक तो पता होना चाहिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। मेरी फेवरेट है एनएसई और बहुत लोगों की फेवरेट है एनएसई। मैं बीएसई एनएसई दोनों में लगाता हूं, लेकिन एनएसई में ज्यादा लगाता हूं। एनएसई में टोटल थर्टी, थर्टी आपको कंपनीज मिलेंगी। एनएसई बहुत नेशनल स्टॉक एक्सचेंज बोलते हैं एनएस, ठीक है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। निफ्टी 50, इनमें 50 कंपनी है, इनमें 30 है, तो इनमें 50 कंपनियां होती है और ये मेरी फेवरेट है, ठीक है। तो ये निफ्टी मैं ज्यादातर इसी में पैसा लगाता हूं, लेकिन ज्यादातर लोग बीएसई में पैसा लगाते हैं। दोनों ही हमारे शेयर मार्केट है, इंडिया के शेयर मार्केट है। आप किसी में पैसा लगाओ, बहुत सारी कंपनी है जो दोनों में लिस्टेड है और उनकी प्राइसिंग भी ऑलमोस्ट सेम ही रहती है, ठीक है। तो बीएसई और एनएसई। अच्छा, आप टाइप ऑफ किस तरह से आप लोग यहां पर ट्रेड करते हो जरा उसके बारे में समझ लेते हैं, ये भी समझना जरूरी है। तो होता क्या है, जब आप डीमेट अकाउंट खोल लेते हो, वो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे खोलना है। इन दैट केस दो तरह से आप पैसा लगाते हो। एक ऐसे लोग हैं जो कि सुबह मार्केट खुलेगा, किसी एक शेयर को पकड़ेंगे जहां पे उनकी रिसर्च होती है, उसमें वो पैसा लगा देते हैं, शाम को आते आते वो पैसा अपना निकाल लेते हैं, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, सिंपल। उसको बोलते हैं क्या, डे ट्रेडिंग। इसको बोलते हैं इंट्रा डे ट्रेडिंग। एक ही दिन में पैसा लगाया, शाम होते होते पैसा निकाल लिया, अपने आप ऑटोमेटिकली इंट्राडे में निकल जाता है, आपके अकाउंट में आ जाएगा। प्रॉफिट होगा लॉस होगा वो ऑटोमेटिकली वहां से रिड्यूस हो जाता है। इसको इंट्राडे ट्रेडिंग बोलते हैं। और मैं आप लोगों को बोलूंगा कि हमें रिटेलर्स को इंट्राडे करने की कोई जरूरत ही नहीं है। नो इंट्राडे, वो ट्रेडिंग है, वो इन्वेस्टमेंट नहीं है। मैं आपको क्या सिखा रहा हूं, इन्वेस्टमेंट। तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, आप कभी भी इंट्राडे ट्रेडिंग मत करो, कोई फायदा नहीं है, लीव इट.
हमको हमको वो नहीं बनना है, ट्रेडर नहीं बनना है, हमको इन्वेस्टर बनना है। समझो, वॉरेन बफेट इन्वेस्टर है, ट्रेडर नहीं है। वॉरेन बफेट ऐसा नहीं करते कि आज मैं सुबह पैसा लगाऊंगा शाम को निकाल लूंगा, ऐसा नहीं करते। वॉरेन बफेट के सिंपल से रूल है जो मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। चार सिंपल सी बातें बोलते हैं। देखो, या तो पैसा लगाओ मत, लगाओ तो पूरे से अच्छे से स्टडी कर लो कंपनी की, पूरा विश्वास हो, उसके बाद जब आप पैसा लगा रहे हो तो फिर आंखें बंद कर लो पैसा लगाने के बाद। वॉरेन बफेट सिंपल सी बात बोलते हैं, पैसा लगाओ तो लॉन्ग टर्म के लिए लगाओ, नहीं तो मत लगाओ, एक सेकंड के लिए भी मत लगाओ। और आपको विश्वास हो तभी लगाओ कंपनी में, पूरे अच्छे से रिसर्च कर लो, लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाओ, पैसा तभी निकालो। वॉरेन बफेट क्या कहते हैं, पैसा तभी निकालो जब आपको भरसक बेहद जरूरत है, अदरवाइज पड़ा रहने दो स्टॉक के अंदर, आपका पैसा हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा। इतने से सिंपल से रूल हमें समझ में आ गए। क्या कहते हैं वॉरेन बफेट? नंबर वन, पैसा लगाना है तो लॉन्ग टर्म के लिए लगाओ, इंट्राडे नहीं, एक सेकंड के लिए भी पैसा मत रखना अगर आपको कंपनी पे विश्वास नहीं है तो। और अगर कंपनी या कंपनी के फंडामेंटल पे विश्वास है तो पैसा लगाओ और उसको लॉन्ग टर्म के लिए रखो, और तब तक पैसा मत निकालना जब तक आपको जरूरत ना हो, भरसक जरूरत हो तभी पैसा निकालो। ये सिंपल से रूल है, क्या इसको हम फॉलो नहीं कर सकते? और ये कहते हैं अगर तीन रूल आपको समझ में आते हो तो आपको कोई डीप नॉलेज की जरूरत नहीं है। ले दे के सिर्फ इतनी है कि कंपनी के फंडामेंटल, अब कंपनी के फंडामेंटल हमें कैसे समझ में आएंगे तो मैं आपको समझाता हूं, वो मैं आपको आज डिटेल में बताऊंगा। बट ओवरऑल इसको कहते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। लंबे टाइम तक अगर आप इन्वेस्ट करते हो इसमें कोई रिस्क नहीं होता, लो रिस्क होता है। इंट्राडे में हाई रिस्क होता है, जबकि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में लो रिस्क होता है। आपके पैसे कहीं ना कहीं से निकल के आ जाएंगे, प्रॉफिट भी कमा लोगे, हो सकता है आप करोड़पति बन जाओ। समझ में आता है? तो चलो मैं आपको कुछ फंडामेंटल रूल्स और सिखाता हूं, ये ना आपको शेयर को समझने में मदद करेंगे, क्योंकि अभी मैं आपको शेयर भी बताऊंगा, जो अच्छे शेयर्स हैं, मेरे शेयर्स हैं, किस तरह के शेयर्स होते हैं वो बताऊंगा। लेकिन उससे पहले वॉरेन बफेट के और बाकी लोग, बाकी लोग जो बोलते हैं उनके प्रिंसिपल समझो। शेयर को समझने के तरीके हैं। आप हर एक शेयर को गूगल पे जाके लिखोगे ना, उसकी डिटेल आ जाएगी। तो उस डिटेल में वो क्या चेक करना होता है, सबसे पहले किसी भी शेयर को अगर आप सर्च करते हो, जैसे मान लो मेरा फेवरेट शेयर है, मैंने अभी आप थोड़ी देर पहले बताया इंफोसिस, मैं लिखूंगा गूगल पे इंफोसिस, इंफोसिस की जब हिस्ट्री निकल के आएगी तो उसके बारे में सबसे पहली जो चीज मुझे चेक करनी है वो क्या चेक करनी है, वॉरेन बफेट कहते हैं सबसे पहले आप क्या करो, अच्छे से उसका रिसर्च करो कि वो कंपनी फंडामेंटली कितनी स्ट्रॉन्ग है। सबसे पहले आपको उसका आरओई देखना है। आरओई क्या होता है? रिटर्न ऑन इक्विटी। इक्विटी का मतलब होता है शेयर। जब आप शेयर खरीद रहे हो तो आपको रिटर्न कितना मिलेगा, और ऑब्वियसली आप क्या चाहोगे, रिटर्न तो अच्छा होना चाहिए, मजा आएगा तभी। तो आरओई जब भी आप देखोगे, जैसे मान लो आप गूगल पे सर्च करो ROE of Infosys, ROE of Hindustan Lever, या ये यूई हिंदुस्तान लीवर आपके घरों में जो प्रोडक्ट होते हैं FMCG product, ROE of Hero MotoCorp आपको तुरंत बता देगा। जिसकी आरओई हाई हो वो शेयर अच्छा है।
जिसकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हाई हो, वो डेटा आपको तुरंत पता लग जाएगा, वो दिमाग भी नहीं लगाना, ना कैलकुलेशन करनी है। सिंपल सी बात, जिसकी शेयर की आर ओ ई हाई हो वो शेयर अच्छा है, क्योंकि वो रिटर्न अच्छा देगा। तो R O E must be high, फर्क नहीं पड़ता उसका फॉर्मूला क्या है, हमें क्या लेना, जब डेटा गूगल ही दे रहा है तो कंपनी की शीट निकालो, कंपनी की कंपनी की वेबसाइट पे चला जाओ, वहां पे भी मिल जाएगा। तो पहली चीज बोलते हैं कि आर ओ ई अच्छा होना चाहिए। दूसरी चीज पर आ जाओ, उसके बाद क्या है, डेट टू इक्विटी रेशो, ठीक है, डेट टू इक्विटी रेशो भी देखना होता है। अब डेट का मतलब होता है उधार, हर इक्विटी पे उधार कितनी है। तो आप क्या चाहोगे कि जिस कंपनी में आप पैसा लगा रहे हो उसके ऊपर उधार अगर ज्यादा है तो वो तो बर्बाद है, वो तो उधार ले रखी है, क्या पैसा लगाऊं, तू मेरा पैसा लेगा तो उधार चुकाने लग जाएगा, कल को तेरा कुछ हुआ नहीं, मेरे तो पैसे बर्बाद हो जाएंगे। तो आपको क्या चाहिए कि कंपनी की जो debt to ratio, debt to equity ratio है वो कम होनी चाहिए, उधार नहीं होनी चाहिए ज्यादा उसके ऊपर। कंपनी में उधार नहीं, कई कंपनियां मिल जाएंगी आपको जो जीरो डेट पर है, कोई कर्जा नहीं है उनके ऊपर। अगर किसी कंपनी में कोई कर्जा ही नहीं है और फंडामेंटली उनके प्रॉफिट अच्छे हैं, वो कंपनी अच्छी है। तो आप जाके जब सर्च करोगे कि जाओ बताओ इंफोसिस का डेट टू इक्विटी रेशो कितना है, that must be come, that must be low. अगर वो कम है तो वो कंपनी अच्छी है। ये दूसरा फंडामेंटल है किसका, वॉरेन बफेट का। ये टेक्निकल फंडामेंटल्स है जो आपको पता होने चाहिए, समझ रहे हो, क्योंकि अब आप शुरू करने जा रहे हो और एक गणित पता होनी चाहिए। आप फॉर्मूला छोड़ो, आप ये याद रखना आरओई हाई होना चाहिए, डेट कम होनी चाहिए। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या, जो कंपनी प्रोडक्ट बनाती है उसकी प्रोडक्ट की कॉस्ट क्या है और वो कितने में सेल करती है। मान लो प्रोडक्ट की कॉस्ट है पांच सौ रुपए, सेल करती है हजार रुपए, प्रॉफिट कितने का हुआ, पांच सौ रुपए का। तो product sale minus product cost, profit कितना है, यह है सबसे इंपॉर्टेंट कि कंपनी को प्रॉफिट कितना हो रहा है। आपको प्रॉफिट की जब आप एनालिसिस करोगे किसी भी शेयर का प्रॉफिट दिखाएगा साल दर साल कंपनी में कितना प्रॉफिट हुआ। अगर वो प्रॉफिट बढ़ते जा रहा है इसका मतलब कंपनी अच्छी है, तो वहां पर पैसा लगाओगे तो सिक्योर रहोगे। पांच साल की चेक कर लो, अगर प्रॉफिट हर साल ऐसा ही आ रहा है कि पहले साल इतना था फिर इतना फिर इतना, भाई साहब कंपनी बहुत अच्छी है, कंपनी बहुत अच्छी है क्योंकि प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है। और एक और बात, कल को कहोगे सर ये गलत डेटा भी हो सकता है, देखो पुराने जमाने में होता होगा, अब नहीं होता। सेबी बैठी है, एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, रेगुलेटरी है India में, कुछ फर्जीवाड़ा होता है तो कंपनी ब्लैकलिस्ट कर दी जाती है, तो आजकल वो फर्जीवाड़े नहीं होते। तो आप चिंता मत करो, आप ये मत सोचना कि ये तो डेटा गलत भी हो सकता है, कोई गलत डेटा नहीं देगा। आज के टाइम पे कोई भी कंपनी के लिए बहुत सख्त रूल्स रेगुलेशंस हैं। अगर कहीं भी कंपनी डिफॉल्टी पाई जाती है, देखो एक्सेप्शन केस की बात नहीं करते, सजा मिलती है हर किसी को, अगर कहीं भी कुछ भी गड़बड़ पाई जाती है तो कंपनी तुरंत ब्लैक ब्लैकलिस्ट हो जाती है और मार्केट में काम नहीं कर पाएगी, इतने सख्त रूल है। तो आप चिंता मत करो, उसकी प्रॉफिट अच्छा होगा तो काम बढ़िया है। और इसके अलावा क्या फंडामेंटल रूल है, पॉपुलर होनी चाहिए कंपनी। जरा समझो, मैं आपको समझाता हूं शेयर को कैसे इमेजिन करना चाहिए, कै, कैस, कौन सा शेयर ले हम। आप बताओ, आप एक ईमानदारी से बात बताना, जब आप ब्रश करते हो बचपन से ही हम लोग क्या यूज करते आ रहे हैं, कोलगेट।
पेस्ट बहुत कंपनियों के आते हैं, लेकिन कोलगेट का नाम सबने सुना है, तो Colgate is a good company. Maruti Suzuki पे बैठ के जाते हैं पापा। आज एवरेज और बिलो एवरेज लोगों को मारुति सुजुकी गाड़ियाँ अच्छी लगती हैं, इसका मतलब मारुति सुजुकी जो कंपनी बहुत अच्छी है। कहां कब से सुनते आ रहे हैं। एसबीआई बैंक, भाई साहब अगर आपकी पुश्तों में किसी ने अकाउंट खुलाया होगा तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की किसी ब्रांच में खुलाया होगा, आज भी चलते आ रहा है। तो ऐसा बैंक बर्बाद होगा नहीं, गवर्नमेंट का बैंक है, फंडामेंटली स्ट्रांग है, बैंक बहुत है, लेकिन आपका भरोसा सबसे ज्यादा किस पे होगा? प्राइवेट बैंक में बात करोगे तो एचडीएफसी, आईसीआई, इनमें बहुत भरोसा है क्योंकि बैंक बहुत अच्छे हैं, इनकी फंडामेंटल स्ट्रांग है। गवर्नमेंट की बात करोगे तो आपका यकीन सबसे ज्यादा किसमें होगा? एसबीआई। अभी बैंक कहां जाएंगे? अगर किसी भी प्रोडक्ट की या किसी भी सेक्टर में किसी प्लेयर की इमेज बहुत अच्छी है, काफी लंबे टाइम से वो परफॉर्म है, वो एक प्लेयर है, अब लंबे समय से चलते आ रहा है, तो डेफिनेटली अगर वो वेल नोन है, है ना, तो इसका मतलब वो अपने आप एक अच्छी कंपनी है। आईटीसी, आप बताओ आप कौन से कंपनी का पेन यूज करते हो, कौन सी कंपनी की कॉपियों में लिखते हो? ज्यादातर बच्चों घर पे आईटीसी के प्रोडक्ट मिल जाएंगे, आईटीसी की कॉपियां मिल जाएंगी। कोई सिगरेट विगरेट वैसे स्मोकिंग करनी नहीं चाहिए, अगर आप स्मोकिंग करते हो तो ज्यादातर स्मोकिंग के प्रोडक्ट आईसी, आईटीसी के हैं, वो टोबैको कंपनी है, बट उसके अलावा आईटीसी के बिस्किट आते हैं, कॉपियां आती हैं, और पता नहीं ना जाने आईटीसी के होटल्स भी हैं। आईटीसी इतना डाइवर्स शेयर है, और आईटीसी का शेयर कितने का है? एक शेयर दो सौ तीस रुपए का। इतनी बढ़िया कंपनी है, हालांकि वो हिलता ही नहीं है, वो एक सौ अस्सी से दो सौ पचास के बीच में रहता है वो शेयर, लेकिन वो फंडामेंटली बड़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, उसके डिविडेंड बड़े अच्छे होते हैं। डिविडेंड का मतलब होता है अगर आपने शेयर खरीद के रखे हैं तो हर साल जो शेयर होल्डर्स होते हैं उनको वो कुछ ना कुछ पैसा देता है पर शेयर, तो एक तरह की कमाई है जो आपको मिलती है, समझो। तो यहां पर अगर कोई फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, अपने आसपास देखो जरा, ढूंढो कोलगेट किसका है, कोलगेट पाल्मोलिव का है ना, और हिंदुस्तान लीवर के आप इतने प्रोडक्ट यूज करते हो, एफएमसीजी कंपनी है, कहां जाएगी वो कंपनी? इतनी बढ़िया ग्रोथ रहेगी उसकी, वो आज के दस साल पहले भी थी, दस साल बाद भी रहेगी। क्या ऐसी कंपनी कहीं जाएगी? नहीं। समझ रहे हो? टीसीएस, इंफोसिस, आप कोई कॉलेज का बच्चा है, कोई आपका भाई कोई इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ा, उसको पूछ लो, आज से दस साल पहले, बारह साल पहले, पंद्रह साल पहले भी बोलते हैं किधर जाना है प्राइवेट कंपनी में, इंफोसिस। आज भी इंफोसिस। किधर जाओगे? टीसीएस। पंद्रह साल पहले भी ये बोलते हैं टीसीएस। किधर जाएगा बच्चा, कहां नौकरी कर रहा है? टीसीएस। आप कहां करेगा? टीसीएस। बच्चे की नौकरी कहां लग रही? विप्रो। पंद्रह साल पहले भी ये तीन कंपनी के नाम किसी प्राइवेट कॉलेज में, इंजीनियरिंग कॉलेज में जाके देख लेना, इन तीन कंपनियों के नाम बोले जाते हैं। कहां नौकरी लग गई है? टीसीएस में काम करता है। कहां नौकरी लगी? विप्रो में नौकरी लग गई उसकी। कहां नौकरी लगी? इंफोसिस में नौकरी। इंफोसिस की ट्रेनिंग बड़ी अच्छी मानी जाती है। ये तीन कंपनी के नाम आज से बीस साल पहले भी सुनते थे, आज भी सुन रहे हैं, बीस साल बाद भी सुनेंगे। ये कंपनियां कहां जाएंगी? फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, तभी तो एग्जिस्ट कर रही हैं बीस बीस साल से, पंद्रह पंद्रह साल से, नहीं तो कौन एग्जिस्ट करता है?
समझो क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। ये प्रोडक्ट आप लोग भी ढूंढ सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अपने आसपास देखो, आप पिज्जा मंगाते हो, किसका मंगाते हो? डोमिनोज का। डोमिनोज इंफो एज से, मेरे ख्याल से इंफो एज ही है, नहीं आ, शायद एक और कंपनी है, मैं भूल गया, मेरे दिमाग में नहीं, अभी मैं बता दूंगा, उसको लेके आया हूं, नाम भूल गया हूं मैं। पर वो कंपनी डायरेक्टली ये जो पिज्जा, ये जो डोमिनोज के पिज्जा आप मंगाते हो, डायरेक्टली उससे कनेक्टेड है। आप पिज्जा मंगाते हो उससे बढ़िया उसका शेयर खरीद लो। अभी तो शेयर बहुत महंगा हो गया, लेकिन पहले बहुत सस्ता था वो शेयर। तो ऐसे जो प्रोडक्ट जब बार बार देखते हो अपने आसपास, ठीक है, आपको पता है कि हम इसको 10 साल पहले भी यूज करते थे, 10 साल बाद भी यूज करेंगे, अभी भी यूज कर रहे हैं, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनियां होती है, उनका शेयर खरीद लो, वो कहीं नहीं जाने वाले। आप रिसर्च करो, वॉरेन बफेट यही कहता है कि अच्छे से रिसर्च कर लो, कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है। आप कितना यकीन रखते हो, अपने घर पे देख लो, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट मिल जाएंगे जिनके शेयर्स मार्केट में लिस्टेड है। बस यही है मंत्रा, और कुछ नहीं है। और जब आपको लगे कि किसी एक पर्टिकुलर एरिया में बहुत सारी कंपनीज हैं, तो उनमें फ्लैगशिप किसके पास है, सबसे टॉप की कंपनी कौन सी है, उसको पकड़ो। कोलगेट टूथपेस्ट में आप कोई भी बच्चा बच्चा जानता है, आज टूथपेस्ट कोई बोलता भी नहीं है, बोलता है कोलगेट ले आना, नहीं बोलते क्या? कभी पापा को बोला पापा कोलगेट ले आना, पापा चाहे लाए दूसरा प्रोडक्ट, लेकिन कोलगेट से समझ जाएंगे कि उसको दांत घिसने के लिए पेस्ट चाहिए। टूथपेस्ट का नाम ही कोलगेट है, एक दूसरे के ऑल्टरनेट है। चाहे मैं पेप्सोडेंट खरीद के लाऊं, लेकिन कोलगेट के नाम से समझ आए, पापा कोलगेट ले आना, हाँ कोलगेट, अच्छा समझ गया, तो दांत घिसने हैं, तो समझ जाएंगे। समझ रहे हो, फ्लैगशिप है इनके पास, तो कहां जाएंगे? कहीं नहीं जाएंगे, इतने बढ़िया शेयर्स हैं। अब आते हैं अपन टॉप सीक्रेट्स पकड़ते हैं इन्वेस्टमेंट के। तो मैंने आपको बताया, अब हम बात करेंगे टॉप सीक्रेट्स की, इन्वेस्टमेंट के टॉप सीक्रेट्स क्या हैं, तो जरा ध्यान से समझना। Number one, top sector, sorry आज top sectors, it's not secret, secrets तो मैंने आपको बता दिए, इन्वेस्टमेंट के टॉप सेक्टर्स पकड़ते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं मैं आपको बताऊं, मैं पूरे दिन में सोया नहीं हूं और इसके लिए काफी तैयारी कर रहा हूं, तो मेरी आंखें भी ऐसे खुली नहीं, लेकिन जोश बहुत है अंदर, सीक्रेट बताऊंगा आज मैं, तो दिख भी नहीं रहा है कि मैं वो सेक्टर लिखा हुआ, मुझे सीक्रेट समझ में आ रहा था, लेकिन जोश इतना है कि मैं बस आज अपनी ए टू फैमिली को ना पूरा बता दूं जितना मुझे मैं जानता हूं। ढाई साल की मेहनत मैं आपको बता देता हूं, ऐसा मत समझना कि मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूं, ढाई साल से मैं शेयर मार्केट में पैसा लगा रहा हूं, ऐसे मैं आपको नहीं बता रहा, मैं बता रहा हूं आपको अमीरों के और अमीर बनने के रूल्स को मैं देख के आया हूं और मैं खुद भी उससे फायदा उठाया हूं, तब बता रहा हूं। मैं ढाई साल से इन्वेस्ट कर रहा हूं। मैं आपको एक और बात बता देता हूं, शेयर मार्केट में मैंने कोई भी आज तक ऐसा शेयर लॉस में नहीं बेचा है और मैंने जल्दबाजी में कोई शेयर बेचा ही नहीं है, अपने पास होल्ड करके रखे हैं शेयर्स को। आज भी इन्वेस्ट करता हूं, सुबह उठता हूं, थोड़े बहुत पैसे लगाता हूं।
और daily investment is very important की। आप आधा घंटा मार्केट में दो, जो रिसर्च किए हो, जिस कंपनी में भरोसा हो, उसके धीरे धीरे करके शेयर खरीदो, एक साथ भी मत खरीदो, उसके रूल्स बताऊंगा। एफएमसीजी कंपनी की बात करते हैं। एफएमसीजी एक बहुत बड़ा सेक्टर है। जैसे वो आप मॉल में जाते हैं ना, बहुत सारी चीजें रखी होती है, इनको एफएमसीजी सेक्टर बोलते हैं। चाय हो गया, you know toothpaste हो गया, मतलब घर पे जो चीजें चाहिए होती हैं, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स जो होते हैं। आप मॉल में जाते हो, उसके जो बहुत सारी कंपनीज हैं, सारी कंपनी जो लिस्टेड है, डाबर लिस्टेड है, बहुत बढ़िया कंपनी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। अगर आपको पैसा लगाना हो तो लगा देना, need need money, you need money. बहुत शेयर काफी अच्छा खासा महंगा है। आईटीसी बहुत बढ़िया कंपनी है, डिविडेंड चाहिए तो बहुत अच्छा है, इसका शेयर भी बहुत सस्ता है, 230-240 रुपए का शेयर है। यूनिलीवर सब जानते हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर, यूनिलीवर बहुत बढ़िया एफएमसीजी की टॉप प्लेयर में आती है, इससे बड़ा कोई प्लेयर ही नहीं है। इसका शेयर भी ऑलमोस्ट 2500 के करीब है, 2300-2500 रुपए का एक शेयर है। महंगा शेयर है लेकिन बहुत अच्छा है, आपको ग्रोथ ही ग्रोथ दिखेगी। ब्लू, इसको ब्लू चिप शेयर्स भी बोलते हैं। नेस्ले का शेयर सबसे महंगा है, बारह ग्यारह बारह हजार, दस ग्यारह बारह हजार का शेयर है, ये बहुत महंगा है, मैं आपको सलाह नहीं दूंगा, लेकिन वो कंपनी है एफएमसीजी की। मारिको, ये मेरा, ये मेरा मतलब ये शेयर महंगे हैं, ओके, ये शेयर महंगे हैं, ये शेयर महंगे हैं। ये मेरी फेवरेट कंपनी है एफएमसीजी के अंदर, जिसमें आपको ग्रोथ भी दिखेगी। अगर आपको एफएमसीजी सेक्टर में पैसा लगाना है, मारिको में लगाना, ठीक है। मारिको के प्रोडक्ट आपको बहुत दिख जाएंगे, आप एक बार रिसर्च करो, मारिको के भयंकर भरसक प्रोडक्ट आपको दिख जाएंगे जो आपके घर पे यूज होता है, आपको पता भी नहीं है मारिको के प्रोडक्ट है। ये इस कंपनी का शेयर आपको पांच सौ रुपए के करीब में मिल जाएगा, मेरा फेवरेट है, ठीक है। विप्रो क्यों डाला गया मुझे पता नहीं, विप्रो को, हाँ विप्रो के कुछ खाने पीने के प्रोडक्ट भी आते हैं, विप्रो के भी आते हैं, पतंजलि भी है उसमें बाबा जी की, ये भी लिस्टेड है, ठीक है। टाटा के खुद के कुछ प्रोडक्ट आते होंगे, टाटा कंज्यूमर बोलते हैं उसको, ये भी मेरे फेवरेट कंपनी है, टाटा कंज्यूमर जो एफएमसीजी कंपनी है। तो टाटा सिर्फ गाड़ियां नहीं बनाती है, टाटा का पता होगा स्टार मॉल्स खुले रहते हैं, वो टाटा की हैं। तो ये मेरे, मैं अगर बोलूं कि मैंने कहां पे इन्वेस्ट किया है, तो मेरी एक आईटीसी में इन्वेस्टमेंट है, ये डिविडेंड के लिए किया है, इसका शेयर है ना बस एवरग्रीन शेयर है, कुछ ज्यादा नहीं मिलता है इसमें। मेरी यूनिलीवर में शेयर्स हैं, मैंने यहाँ पर शेयर खरीद रखे हैं। मारिको में मेरे शेयर्स हैं, मैंने खुद ने खरीद के होल्ड करके रखे हुए हैं। टाटा कंज्यूमर में शेयर है, खरीद के होल्ड करके रखे हुए हैं, बस ये कंपनी है। बाकी और मेरे किसी में शेयर नहीं है। विप्रो एफएमसीजी में शेयर नहीं है, मैंने नहीं खरीदे, लेकिन ये कंपनियां है। और इनमें लीडर कौन है? जिस जो लीडर है उसको तो खरीदो ही। मान लो आपने ना छह महीने, आपको ये कहां से लाएंगे एक शेयर का तेईस सौ रुपए, मैं बताऊंगा कहां से पैसा लगाना लाना है, लेकिन आप जरा सोचो कि अगर आप मान लो कि आप दिन एक महीने में सौ रुपया भी आप इकट्ठा करते हो, कर लो धीरे धीरे करके, एसआईपी भी कर सकते हो, आजकल तो शेयर खरीदने में एसआईपी भी होती है। सो, अगर आपको शेयर खरीदना है तो आप धीरे धीरे पैसा इकट्ठा करो और एक दिन एक शेयर खरीद लो। मैं आपको आपको कौन कहता है बहुत सारे खरीदो, लेकिन ये ऐसी कंपनी है जो कि लीडिंग कंपनी है, कभी फेल नहीं होगी। एफएमसीजी की टॉप टॉप कंपनी है, टॉप नंबर वन पे आती है।
इससे बड़ी कोई कंपनी नहीं, सेफ है, एकदम सेफ सेक्टर है एफएमसीजी सेक्टर। फिर आते हैं दूसरे सेक्टर की तरफ, टेलीकॉम सेक्टर सबसे रिस्की सेक्टर है। मैं इसमें बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हूं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि टेलीकॉम कम्युनिकेशन ये सेक्टर भी है, हाईली रिस्की है, मेरा इसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, लेकिन कंपनियां हैं। जियो बहुत अच्छी कंपनी, आप चाहो तो लगा लेना, आइडिया, ठीक है, एयरटेल अच्छी, इसमें सबसे अच्छी कंपनी एयरटेल है। लेकिन देखो, मैं, ये मेरा परसेप्शन है बाय द वे, आप रिसर्च करो, कंपनियां सारी अच्छी हैं, मैं पहले ही चेतावनी दे देता हूं, ये मेरी परसेप्शन है, मैं आपको बता रहा हूं। बाकी आपको मैं कहूंगा कि आप रिसर्च करो अच्छे से, कहीं भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी रिसर्च जरूर लगाओ। ये मत सोचना कि अरविंदर सर ने कर रखा तो हम भी कर देंगे, नहीं, ब्लाइंडली ट्रस्ट मत करना। बट मैं आपको बताता हूं, मेरा इसमें कोई, मैंने कहीं पैसा नहीं लगाया, लेकिन इसमें अगर मैं लीडिंग कंपनी की बात करूं तो वो कौन है? एक्चुअली रिलायंस, रिलायंस जियो है, लेकिन एयरटेल के जो शेयर्स हैं वो काफी अच्छे हैं। तो ये दो कंपनी है जिनमें ट्रस्ट कर सकते हो, ठीक है। रिलायंस की जियो कंपनी, रिलायंस, रिलायंस इंडस्ट्री बहुत बड़ी है जिसमें जियो भी आता है, रिलायंस खुद में एक बहुत बड़ा शेयर है, ठीक है। ऑटो सेक्टर को पकड़ते हैं, चलो ऑटो सेक्टर बहुत अच्छा सेक्टर है। आने वाले समय में आपको वाकई में अगर कहीं से पैसा कमाना है तो ऑटो सेक्टर में आप लगा सकते हो, ऑटोमोबाइल सेक्टर में। और इसमें भी जो ई व्हीकल बनाता है, ई व्हीकल के टॉप मोस्ट कंपनियों में किनका नाम शुमार होने वाला है? महिंद्रा का नाम। महिंद्रा ऑलरेडी ई व्हीकल बना रहा है। आने वाले समय में पेट्रोल, आपको भी पता है कि पेट्रोल महंगा होते जा रहा है, है ही नहीं, अवेलेबल भी नहीं है, एक दिन खत्म हो जाएगा। और प्रॉब्लम यह है कि चलो महंगा हो सस्ता हो, एनवायरमेंट को खराब कर रहा है। In that case Mahindra company, Tata company, ये जितने भी कंपनियां आपको दिखाई दे रहे हैं ना, इनमें से बहुत सारी कंपनीज ई व्हीकल बना रही हैं। आने वाले समय में आप चार्जिंग वाले व्हीकल चलाओगे, आज भी चला रहे हो, बड़ी बात नहीं है। आज महिंद्रा के, महिंद्रा के तो कब से ही ई व्हीकल दौड़ रहे हैं, तो कारें भी दौड़ रही हैं, ठीक है। तो ये, ये हीरो हो गया। मेरे फेवरेट कौन से हैं इनमें से? मेरे पर्सनल फेवरेट हैं हीरो, ये बहुत एवरग्रीन कंपनी है, आप चाहो जब चाहो तब लगा सकते हो। अशोक लेलैंड, ये मेरी फेवरेट कंपनी है, ठीक है। इसके शेयर्स तो काफी सस्ता है, इसका एक शेयर एक सौ इक्कीस रुपए का, एक सौ इक्कीस रुपए का एक शेयर। मैंने खरीदा था साठ रुपए का शेयर था, साठ रुपए का, अभी डबल हो चुका है। अब जरा सोचो। मेरे पास महिंद्रा के भी शेयर है, मेरी, मेरी फेवरेट कंपनी है, अपनी इंडियन कंपनी है यार, मतलब सारी वैसे इंडियन ही है, मतलब ये काफी अच्छी कंपनी है। और टाटा, टाटा तो एवरग्रीन है, आप किसी भी सेक्टर में टाटा के शेयर खरीदो आपको फायदा ही होगा। तो ये सारी ऑटो सेक्टर है, और इसमें से वो आप, और मारुति सुजुकी तो आपको पता ही है शेयर बहुत महंगा है, इसलिए मैंने नहीं खरीदा। मारुति सुजुकी का शेयर बहुत महंगा है क्योंकि वो डिमांड में बहुत है ना, सबसे बड़ा जो परसेंटेज है वो इसी कंपनी ने ले रखा है ऑटो सेक्टर के अंदर, तो इसलिए बहुत महंगा है। पर लीडर यही है, इसका शेयर बहुत महंगा है, इतने पैसे हो तो लगा देना, मेरे पास थे नहीं, मैंने कभी खरीदे नहीं। मेरा फेवरेट आपको बता दिया मैंने किसमें लगा रखा, महिंद्रा में, टाटा में, इसके अलावा मैंने लगा रखा हीरो में, और ये शेयर महंगा है तो मैंने तीन में लगा रखा है। बाकी कंपनियां सारी अच्छी हैं, और ये सेक्टर, ये हाई रिस्क वाला सेक्टर नहीं है, बहुत अच्छा है। इनफैक्ट अगर इसमें, अगर आप इन फ्यूचर देखोगे तो जो, जो ई व्हीकल आने वाले हैं, तो जो ई व्हीकल बनाता है जाके उसमें इन्वेस्ट कर देना, ठीक है, काम आएगा। इसके अलावा बैंकिंग सेक्टर पर आता है, सबसे सेफ सेक्टर माना जाता है, लो रिस्क।
ये कभी डूबेगा नहीं। मतलब येस बैंक को देख के तो नहीं कह सकते, बट बाकी बैंक काफी अच्छे हैं। इनमें से किसी न किसी बैंक में आपका खाता होगा और ये सारे के सारे बैंक लिस्टेड हैं। और एक और बात बताऊं, आप बोले कि बैंक स्टॉक मार्केट में क्या कर रहा है, पता है आप जो एफडी करते हो, जो सेविंग अकाउंट में पैसा रखते हो, करंट अकाउंट में पैसा रखते हो, ये बैंक करते क्या है? इन्वेस्टमेंट का काम करते हैं। या तो वो होम लोन में किसी को दे देंगे, व्हीकल लोन में किसी को दे देंगे, यानी कि लोन की कैटेगरी में किसी को दे देंगे, नहीं तो वो पैसा मार्केट में लगता है, बैंकों की तरफ से भी मार्केट में लगता है पैसा, ठीक है, होल्ड करके रखते हैं अलग अलग डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे से, ठीक है। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे से ये बैंक भी मार्केट में पैसा लगाते हैं, वहीं से तो कमाते हैं बैंक, और कहां से कमाते हैं। लेकिन अगर मुझसे पूछो कि ये देखो ये पूरा बैंकिंग सेक्टर है, इनमें लीडर कौन है? इनमें लीडर है एचडीएफसी। इन पूरे बैंकिंग सेक्टर में लीडर एचडीएफसी है। इतनी मार्केट कैपिटल देखो आप, शेयर प्राइस देखो, पंद्रह सौ रुपए का शेयर प्राइस है। मेरा इसमें इन्वेस्टमेंट है, मेरी फेवरेट बैंक है, क्योंकि मैं अब मेरी फेवरेट, मैंने एचडीएफसी पे इतना भरोसा क्यों कर रखा, ऐसा नहीं है कि इसका बहुत प्राइस है या ऐसा कुछ है, मेरा खुद का अकाउंट एचडीएफसी में है और मुझे इनकी जो सर्विसेज है बहुत अच्छी लगती हैं। मेरा खुद का अकाउंट, एक और अकाउंट एचडीएफसी में भी है, तो आईसीआईसीआई में भी है। I have a trust in these two companies, उनकी सर्विसेज बहुत अच्छी लगती हैं। इसके अलावा मेरा एक, मेरे पापा का अकाउंट एसबीआई में है, I love this you know this bank. ये तो मुझे तो लोन ही इस बैंक से मिला था, एसबीआई बैंक से, तब तो मेरा एचडीएफसी और आईसीआईसीआई में था ही नहीं। मुझे लोन किसने दिया था? एसबीआई बैंक ने। मैंने किसको होल्ड करके रखा? मुझे एसबीआई बैंक बहुत अच्छा लगता है, मैंने इसको होल्ड करके रखा। HDFC bank blue chip bank है, इसको ले लेना जब भी, जब भी आपको मतलब भरोसा हो। कब लेना है वो मैं आपको बताऊंगा, बट ये बहुत अच्छा बैंक है एचडीएफसी। और इसके अलावा आईसीआईसीआई बैंक बहुत अच्छा है, बाकी बैंक सारे ही बहुत अच्छे हैं, ठीक है। और ज्यादा ग्रोथ किसकी बताई जा रही है कि आने वाले टाइम में बहुत ग्रोथ करेगा, वो बंधन बैंक है, मैंने थोड़ा बहुत होल्ड करके रखा है। तो होल्ड कैसे करने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, कितने करने हैं, क्या करना है, पैसा कहां से लाए, बट सेक्टर पकड़ो कि कौन सा शेयर अच्छा है, कौन सा बुरा, किसमें लगाएं। तो मेरे पैसे मैंने कहां लगा रखे हैं, एसबीआई खरीद रखा है, एचडीएफसी ले रखा है, आईसीआईसीआई ले रखा है, बंधन बैंक ले रखा है। इसके अलावा मेरे एक येस बैंक है, येस बैंक तो लॉस वाला, उसमें मत ही लगाना, इसको एक बार क्रॉस ही कर दो, एक बार हटा दो। मेरी तरफ से मैं राय दे रहा हूं, आपकी मर्जी हो तो आपकी इच्छा है, बट अभी इसको थोड़ा अवॉइड करो तो अच्छा है, ठीक है। तो मेरे, मेरे इसमें पर्सनल फेवरेट एचडीएफसी बैंक है। और अगर ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो बहुत अच्छी ग्रोथ की संभावना है आईसीआईसीआई बैंक में भी है। इस बार तो एसबीआई बैंक में बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा है, मतलब ये एसबीआई बैंक ने तो सबको खुश कर दिया। आप सोचो कि एसबीआई बैंक, अगर कोई एसबीआई बैंक में ट्रेडिंग कर रहा है उसको पता है कि एसबीआई बैंक एक टाइम पे कितने 280, 270, 250 पे आ गया था, एक शेयर 250, आज वही शेयर साढ़े चार सौ रुपए में ट्रेड कर रहा है। तो आप सोचो कि एसबीआई बैंक ने कितनों को खुश किया है। ये अच्छा सेक्टर है और जब भी आप कभी इन्वेस्टमेंट की सोचो तो आप जरूर सोचो कि मैं बैंकिंग सेक्टर सेक्टर में लगाऊंगा। इनका जो टॉप प्लेयर है वो एचडीएफसी है, जब मौका मिले एचडीएफसी खरीद लेना, लेकिन महंगा है। अब आते हैं हेल्थ सेक्टर। कोरोना का टाइम चल रहा है, हर कोई सोचेगा इनके शेयर्स भी अच्छे हैं। और एक बात है, कोरोना की बात भी नहीं है, आपको भी पता है कि हर मतलब बीमारियां चलती रहेंगी, बीमार लोग होते रहेंगे, इलाज की जरूरत पड़ेगी। In that case health sector ऐसा है जो एवरग्रीन है हमेशा, उसमें लीडर कौन है? अपोलो। अपोलो हॉस्पिटल्स को आप पकड़ लेना। इसके अलावा फार्मास्यूटिकल कंपनीज बहुत सारी हैं, अरोबिंदो हो गया, या फिर देखता हूँ मेरे पास है कि नहीं है, अरबिंदो हो गया, या फिर डॉक्टर रेड्डी हो गया, सन फार्मा हो गया, ये बहुत अच्छी कंपनी है। तो ये सारी कंपनीज हैं, हेल्थ सेक्टर में बिलीव करते हो तो उसमें लगाओ। चलो अब ना, अब कई लोग ऐसे सोचेंगे सर इतना पैसा कहाँ से लाए, बहुत महँगे शेयर्स हैं। तो मैं आपको ना आज एक बहुत अच्छी सच्चाई बताता हूँ, कुछ ऐसे शेयर बताता हूँ, मैंने भी होल्ड करके रखे हैं उनमें से बहुत सारे जो इतने सस्ते हैं और बहुत अच्छे हैं। अब पता है अगर आपको रिस्क फ्री कंपनियाँ, कंपनियों के शेयर खरीदने हैं तो आप गवर्नमेंट के पीएसयू के शेयर खरीदो। गवर्नमेंट के पीएसयू, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स होती हैं कंपनियाँ, उनके शेयर खरीदो आप। तो मैं आपको बताता हूँ सस्ते और सबसे बढ़िया शेयर। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ निफ्टी फिफ्टी में टॉप फिफ्टी कंपनीज ये हैं, आप शक्ल देख लो, ये टॉप फिफ्टी कंपनीज है। सस्ते शेयर मैं अभी थोड़ी देर में बताता हूँ, लेकिन ये निफ्टी फिफ्टी की टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं। मुझसे पूछोगे मैंने कहाँ इन्वेस्ट कर रखा है, रिलायंस, ये, ये देखो रिलायंस पे विश्वास हर किसी को होना चाहिए। रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर आपको जब मौका मिले खरीद लेना, ये, ये खरा सोना है, तो ये मैंने ले रखा है। टाटा टीसीएस खरा सोना है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है, टेक इंडस्ट्री के अंदर, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री। एचडीएफसी खरा सोना है, ऊपर ऊपर खरा सोना ही है सारा। ये आपके पास हिंदुस्तान यूनिलीवर खरा सोना है। मुझे टेलीकॉम पे विश्वास है नहीं, ये अच्छा है वैसे टेलीकॉम में। एचडीएफसी खरा सोना है। ये आपका पीएसयू बैंक, पीएसयू है, ये पब्लिक सेक्टर यूनिट है, कोल इंडिया, इतना अच्छा डिविडेंड देती है, खरा सोना है। पर ये मतलब शेयर का तो पता नहीं, बट वैसे डिविडेंड बहुत अच्छा है, इसका खरा सोना है। इंफोसिस खरा सोना है। कोटक का मुझे पता नहीं, ज्यादा रिसर्च मैंने करी नहीं, बट बताते हैं लोग कि इसमें रिटर्न्स बहुत अच्छे लोगों ने पाए हैं, ग्रोथ वाला है तो अच्छा है। मैं ऐसा कभी नहीं कहूँगा कि बुरा, बहुत अच्छा। निफ्टी फिफ्टी के ऑलमोस्ट सारे शेयर्स बड़े अच्छे हैं। और आईसीआईसीआई मेरी इन्वेस्टमेंट है, खरा सोना मानो आप। आईटीसी तो ऐसा है कि एवरग्रीन है, शेयर ऊपर नीचे नहीं होता, लेकिन डिविडेंड अच्छा मिल जाता है, you can hold that. Nestle काफी महँगा है, मैं आपको कहूँगा नहीं। मारुति सुजुकी काफी महँगा है, ब्रिटानिया काफी महँगा है। तो ये शेयर्स है ना एफएमसीजी के हैं, खरा सोना है, लेकिन बहुत महँगे हैं, we can't buy that. SBI तो खरा सोना है और सस्ता भी है, आपको जब मौका मिले, ये जब नीचे आ जाए थोड़ा बहुत करेक्शन हो तो खरीद लेने का। एशियन पेंट लीडर है, लीडर पेंट में लीडर है, नंबर वन कंपनी है इंडिया में, ये खरा सोना है, कभी मौका मिले तो खरीद लेना। एचसीएल भी इट्स अ गुड कंपनी, और बहुत सारी कंपनीज अब किस किस के बारे में बताऊँ, बट ये बहुत अच्छी अच्छी कंपनी है। इसमें आजकल अडानी का नाम बहुत आ रहा है, और लोग अडानी और टेक महिंद्रा, ये जो ये कंपनी बहुत अच्छी है। अल्ट्राटेक सीमेंट में नंबर वन पे चल रही है। सन फार्मा, ये देखो मैं कंपनी इसके मैंने होल्ड करके रखे है। ये, ये शेयर ऑलमोस्ट दो सौ बीस रुपए पे ट्रेड हो रहा था एक बार, दो सौ बीस, दो सौ तीस पे, आज ये शेयर छह सौ रुपए पर है। और ये दो साल की बात है, पिछले एक, एक डेढ़ दो साल के अंदर ही, ठीक है। तो ये सारे हैं। और अगर आप इंश्योरेंस पे बिलीव करते हैं तो एच डी एफ सी लाइफ एक बहुत ही फ्यूचरिस्टिक कंपनी है जिसमें अगर आप पैसा लगाना चाहो तो लगा सकते हो। तो सारी कंपनियाँ जो कि बहुत अच्छी हैं। लेकिन अगर आप बोलो कि हमारे पास ज्यादा पैसे नहीं है, कोई सेफ कंपनी बताओ कम पैसों वाली, तो देखो तो सेफ कंपनी कम पैसों वाली इंडियन ऑयल, बताओ कौन नहीं जानता इंडियन ऑयल को। पेट्रोल भरवाते, डीजल भरवाते हो, गए हो कभी पेट्रोल पंप पे, एक सौ नौ रुपए का एक शेयर है। क्या आप अपने जितना पैसा कमाते हो उसमें क्या एक सौ नौ रुपए सेव नहीं कर सकते? अब आपको सब पैसा कहां से लाएं? मैं बोलता हूं पैसा कहां से लाएं, देखो पैसा कहां से लाएं। अगर आप में कोई बुरी आदत है, सिगरेट पीते हो, शराब पीते हो, छोड़ दो तुरंत। नशा ही करना है ना, इनमें पैसा लगा के नशा करो। सच बता रहा हूं, शेयर मार्केट में पैसा लगाओ, जब पैसे ऊपर नीचे होते हैं यू विल फील लाइक, मतलब सेम थिंग उसमें वैसी जैसी फीलिंग आती है। पर इसमें सेहत तो खराब नहीं होगी कम से कम। हाँ, टेंशन से सेहत कर, सेहत खराब हो सकती है, बट आप जब पैसे बढ़ेंगे तो आपको मजा भी तो आएगा। सो एडिक्टिव है, बट उससे बेटर है आप डायरेक्टली हेल्थ खराब करने से बढ़िया है आप जो सिगरेट पीते हो, फालतू की चीजें छोड़ो उसको, कोई जरूरत नहीं है। समझ में आता है? कम खाओ, गम खाओ, ये सब चीजें मत खाओ, पैसे बचाओ फालतू चीजें में खर्च करने से। पिज्जा मंगा रहे हो, ठीक है, उसमें मजा आ रहा है, आईफोन खरीद लोगे, हमें आईफोन चाहिए, आईफोन आता है बीस तीस चालीस हजार पचास हजार सत्तर हजार एक लाख रुपए का, इतना महंगा आईफोन खरीद रहे हो, उससे बढ़िया किसी के शेयर खरीद लो, काम आएंगे, उसी शेयर से जो प्रॉफिट होगा उससे खरीद लेना। पैसे बचाने के तरीके बहुत हैं। आप डोमिनोज का पिज्जा, सैटरडे नाइट है, पक्का आप लोगों ने ड्रिंक मंगवाई होगी, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, या पिज्जा मंगवाया होगा, बाहर से खाना मंगवाया होगा। क्या आप दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपए का बिल है, वो देने के लिए आपके पास पैसे हैं? क्या दो रोटी घर बना लो, वही तीन सौ रुपए शेयर मार्केट में लगा देना, मंडे को जब शेयर मार्केट खुले। पैसे बचाने के तरीके बहुत है, लेकिन बस हमको क्या है ना, आदत पड़ी हुई है, रिस्क नहीं उठाएंगे, या बस चाहे पैसा कूड़े में गाल देंगे लेकिन रिस्क नहीं उठाएंगे। एक सौ नौ रुपए का शेयर है, कौन नहीं जानता इंडियन ऑयल को? पेट्रोल नहीं भरवाते हो क्या तुम? तुम्हारे घर पे बिजली आती है, कोयले से बनती है, कहां से आती है? कोल इंडिया कोयला देता है, एक सौ छियालीस रुपए का शेयर है, बताओ, सबसे बढ़िया डिविडेंड देता है। जितने पीएसयू हैं, सारे पीएसयू हैं आईटीसी को छोड़ के, ये इतने अच्छे डिविडेंड देते हैं, इतना अच्छा इनका डिविडेंड ही इतना अच्छा है कि आपको ऐसा लगेगा मजा आ गया। NTPC, national thermal power centre station, नहीं जानते हो क्या एनटीपीसी को? नेशनल थर्मल पावर सेंटर ही बोलते हैं सी, तो कौन नहीं जानता है? अगर कोई पीएसयू में जॉब लेने जाता है तो एनटीपीसी का नाम किसने सुना? मैंने खुद ने सुना, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए बेस्ट कंपनी में एक सौ आठ रुपए का शेयर है, बताओ, एक शेयर एक सौ आठ रुपए का, एक सौ आठ रुपए नहीं है हमारे पास, अरे क्यों नहीं है, बचा लेंगे, नहीं है तो। ओएनजीसी बताओ, ऑयल कंपनी एक सौ बारह रुपए का शेयर है। पावर ग्रिड ट्रांसमिशन होती है पावर आपके घर पे, वो इसी के थ्रू होती है, दो सौ पच्चीस रुपए का शेयर है। आईटीसी, कहां नहीं सुने हो तुम आईटीसी को? आईटीसी का अगर प्रोडक्ट खोलोगे ना तुम, आंखें खुल जाएंगी तुम्हारी, आईटीसी के इतने प्रोडक्ट हैं लाइन से। दो सौ बारह रुपए का शेयर है, बताओ। फंडामेंटली सबसे स्ट्रॉन्ग कंपनी है, कभी ये कंपनी बंद नहीं हो सकती आईटीसी की। बस प्रॉब्लम उसके साथ ही क्योंकि टबैको कंपनी है तो हर बार कुछ ना कुछ गवर्नमेंट के रिस्ट्रिक्शंस रहते हैं, तो शेयर के प्राइस ज्यादा ऊपर बूस्ट नहीं होते हैं। बट जो फैन है ना आईटीसी कंपनी के, वो आज भी होल्ड करके रखते हैं, क्योंकि ये डिविडेंड बहुत अच्छा देता है। डिविडेंड इज लाइक अगर आपने शेयर खरीदे तो आपको बदले में कंपनियां कुछ देती हैं, पैसा देती हैं जो आपके अकाउंट में आता है, हमारे भी आता है। तो I know what is the meaning of dividend. ढाई साल में मैंने सीखा जब मैं वो बता रहा हूं, इससे पहले मैं इन्वेस्ट नहीं करता था, ढाई साल पहले। अब आते हैं टाइप्स ऑफ शेयर्स, जरा बात कर लेते हैं कितने कितने तरह के शेयर्स हैं। एक होते हैं blue chip stocks. Blue chip का मतलब होता है जो वेल एस्टेब्लिश कंपनी है, सही है। एक होता है ग्रोथ स्टॉक, जो कि नई नई कंपनी है लेकिन फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है और ग्रोथ अच्छी हो रही है।
जो ब्लू चिप स्टॉक्स होते हैं ना, वो काफी पुरानी, 25-25 साल हो जाते हैं उन कंपनियों को, रेपुटेड कंपनी है, समझ रहे हो। लेकिन जो ग्रोथ वाली कंपनी है वो 5 से 10 साल ही नहीं है, लेकिन फंडामेंटल स्ट्रांग है, इसलिए आपको वो अच्छी लगती है। तो ब्लू चिप जो कंपनीज होती हैं उनमें अगर आप पैसा लगाते हो तो वो बेस्ट चॉइसेस होती है आपकी। हालाँकि रिटर्न इतने ज्यादा नहीं मिलेंगे, लेकिन आपका पैसा सेव रहेगा और रिटर्न जरूर मिलेंगे, घाटे में नहीं जाएगा। लॉन्ग टर्म के लिए बात कर रहा हूं। ये कंपनियाँ कंसिस्टेंट होती हैं, लो रिस्क वाली होती है और साथ में हाई आपको रिटर्न मिलते हैं, अच्छे खासे रिटर्न मिल जाते हैं। इतने भी हाई नहीं होते बट हाई होते हैं। आपको सेविंग अकाउंट और एफडी एफडी इनसे तो अच्छा ही मिल जाएगा, म्यूचुअल फंड से भी अच्छा मिल जाएगा और डिसेंट रिटर्न देता है आपको, हाँ, डिविडेंड भी अच्छा खासा होता है, ठीक है। तो अगर हम लोग देखें, अब हम चलते हैं, तो ये ब्लू चिप मैंने आपको बताया, ब्लू चिप के कौन-कौन से शेयर्स हैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं, लेकिन उससे पहले जो अब शुरू करने वाले हैं उन बिगिनर्स के लिए मैं आपको अब स्टॉक मार्केट के क्या बताने वाला हूं, कुछ नियम, कुछ नियम कहां से लाए पैसा, तो जरा समझो। मैंने पहले भी आपसे डिस्कस किया है, अगर आप बिगिनर हो, पहली बार ही अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसा लगा रहे हो, तो एक बात समझ लेना, आप जितना भी पैसा कमाते हो उसका 5 से 10% ही आपको शेयर मार्केट में रिस्क उठाना है। तो मैं आपको यह नहीं कह रहा हूं कि आपके पास बहुत सारा पैसा है तो आप सारा का सारा लगा दो, नहीं, आपके पास बहुत सारा पैसा है, सारा का सारा नहीं लगाने की जरूरत है। मतलब थोड़ा बहुत भी पैसा, जैसे हजार रुपए भी है तो मैं बोलूंगा 100 रुपए मैं इन्वेस्ट करूंगा, 10% बस। इतनी सी रूल बना लो अपनी जिंदगी की। आपके पॉकेट में जितना पैसा है सोच लेना उसका 10% मेरे को शेयर मार्केट में डालना है, वो भी स्टडी करके। तो पहला रूल क्या है, don't want to put your whole money, नहीं, मैं इन्वेस्ट करूँगा 5 से 10% that is of my income, जितना मेरे पास पैसा है उसका 5 से 10% ही मैं डालूँगा, पहला टिप, ठीक है, ज्यादा रिस्क नहीं उठाएँगे। दूसरा टिप क्या है, इन्वेस्ट करूँगा डिफरेंट कंपनीज में। ऐसा नहीं जो पैसा इकट्ठा हुआ तो मैंने एक ही कंपनी में सारा डाल दिया। कल को मान लो आपने पैसा, पैसा इकट्ठा किया, दस हजार रुपए टोटल हो गए, तो दस हजार रुपए टोटल, अच्छा अरविंद सर ने बताया था, हाँ हाँ हीरो मोटोकॉर्प बहुत अच्छी है, अरे हीरो मोटोकॉर्प के दो शेयर भी नहीं आएँगे। बेटर है उन दस हजार को आप डिवाइड करो, पाँच कंपनी सेलेक्ट करो और पाँच कंपनी में दस हजार रुपए डालो आप। तो अगर कोई मुझसे पूछे कि मैं अगर मेरे पास मान लो कि मैंने इकट्ठे किए छह महीने में दस हजार रुपए, तो मैं ये छह महीने में दस हजार रुपए, ऐसा नहीं कि मैं दस के दस हजार रुपए एक ही कंपनी में डाल दूँगा, कभी नहीं करूँगा मैं ऐसा। अगर आपके पास दस हजार रुपए हैं तो आप उसको इन्वेस्ट करने के आप क्या करना है, एटलीस्ट चार या पाँच कंपनी में अपने दस हजार रुपए डालो। उसमें से भी मैं क्या करता, सबसे पहले कोई ब्लू चिप वाला देखता कि जो मोस्ट स्टैब्लिश कंपनी है उसमें डालूं, जो काफी समय से है, समझ रहे हो। तो मैं कोशिश करता कि मैं एक शेयर जो है किसका खरीदता, मैं एक शेयर इसका खरीदता, हिंदुस्तान यूनिलीवर का, एच यू का, पच्चीस सौ तेईस सौ रुपए का एक शेयर आता है, बट ये ना ब्लू चिप कंपनी है, बहुत ही सेफ है आपके, आपके लिए बहुत सेफ है। या रिलायंस का खरीद लेता, ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात कर रहा हूँ, मुकेश अंबानी वाली, और भी है, इंफोसिस में ले लेता, टीसीएस में ले लेता, ये मेरी ब्लू चिप, एक शेयर मैं उसका खरीद लेता, टीसीएस का शेयर भी बहुत महँगा है, बट ये ब्लू चिप कंपनी। फिर मैं क्या करता, इसके अलावा मैं क्या करता, बैंकिंग सेक्टर में लेता, कुछ बैंकिंग सेक्टर के शेयर ले लेता, आईसीआईसीआई कंपनी में ले लिए, ठीक है, या फिर एचडीएफसी में ले लिए, या फिर एसबीआई में ले लिए, और भी है जो आपको अच्छी लगती हो। आपके घर में सबके अकाउंट किसमें है जरा पता कर लो, उनमें आप ले सकते हो। ऐसे करके मैं अपने ना पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करता। मैं अपने दस हजार रुपए एक साथ ही किसी कंपनी में नहीं लगाता। This is rule number two. याद रखोगे कि आपके पास जितना भी पैसा है उसको आप डाइवर्सिफाई करो, एक साथ एक ही कंपनी में मत लगाओ। तीसरा, कंपनीज जो कि रेपुटेटेड है, जिनकी हिस्ट्री बहुत अच्छी है, जिनको आप बरसों से जानते हो, बरसों से आपने देखा है, उन कंपनीज में पैसा लगाओ। इंडियन ऑयल कौन नहीं जानता, भारत पेट्रोलियम, इंडियन ऑयल, ये SBI, Tata Motors, Reliance Industries, ONGC, ITC, Hindustan Unilever, HP, ये सारी कंपनियाँ लिस्टेड हैं। ऐसी कंपनी में पैसा लगाओ बेसिकली जो सेफ है, समझ रहे हो, जी, जो बहुत सालों से चलती आ रही है, जो कभी बंद नहीं हो सकती। ये तीसरा नियम। चौथा नियम, इन्वेस्टमेंट ब्लाइंडली कभी मत करो। मेरी बात सुन रहे हो लेकिन पूरी एनालिसिस खुद से भी करना कि अरविंद सर बोल रहे हैं जो सही है क्या, मैं एक बार देख तो लूँ। ऐसा नहीं अरविंद सर ने बोल दिया करना है, नहीं, मेरी बात को भी तोल लो। मैं आपसे कहूँगा कि मेरी राय है, ये मेरी पर्सनल राय है, लेकिन मैं आपको सीक्रेट बता रहा हूँ क्योंकि मैंने भी कमाया है, मैंने पैसा बढ़ता देखा है, तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ और ये गलत नहीं है, बिल्कुल सही है। तो आज मैं आपसे सीक्रेट खोल रहा हूँ, लेकिन मैं आपसे फिर भी कहूँगा मेरी बातों को आप तोल लेना, जाओ अच्छे से रिसर्च करो, हो सकता है कि कहीं मुझसे गलती हो गई हो, अगर आप रिसर्च कर लोगे तो मेरी गलती करेक्ट कर दोगे। तो आप ब्लाइंडली किसी पे ट्रस्ट मत करो। ऐसे किसी ने बोल दिया हाँ हाँ वो शेयर बढ़ेगा, बहुत बर्बाद हुआ, ऐसे करके, ऐसे करके मत करना, अपनी रिसर्च करना, समझ रहे हो। चौथा, बस blindly don't invest because everyone is investing in that. ऐसा मत करो कि सभी लोग इन्वेस्ट कर रहे हो तो पागलों की तरह तुम भी करोगे। अपनी रिसर्च करो, खत्म करो। मैंने मेरी बताई क्योंकि मेरे पर्सनल उसमें व्यूज हैं। मैंने मेरी बताई, मैं एचडीएफसी में क्यों इन्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं खुद बैंक में अपना अकाउंट होल्ड करता हूँ। एसबीआई में क्यों कर रहा हूँ, मेरे पापा का बरसों से अकाउंट है। हिंदुस्तान यूनिलीवर में क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मेरे घर पे एफएमसीजी के प्रोडक्ट आते हैं, ज्यादातर उसके एफएमसीजी, एचयू के, हिंदुस्तान यूनिलीवर के। आईटीसी में क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मैं खुद देखता हूं, अगर कुछ कॉपी लेता हूं, कुछ पेन लेता हूं, ठीक है, घर पे आईटीसी का आशीर्वाद का आटा आता है, घर पे आशीर्वाद का आटा आता है, आईटीसी कंपनी का है, कॉपी में लिखते हो आईटीसी की कॉपी है वो, खोल के देखो, समझ रहे हो। घर पे खुदा ना खास्ता किसी को सिगरेट पीने की आदत है तो वो आईटीसी की सिगरेट है। और आईटीसी के बहुत प्रोडक्ट आते हैं, आईटीसी के खुद के फाइव स्टार होटल्स भी हैं, तो आईटीसी और बहुत कुछ आता है, बिस्किट आते हैं आईटीसी के, इसलिए होल्ड करके रखा हूँ मैं, मैं किसी कहने से होल्ड नहीं कर रहा हूँ।
ठीक है, उसके बाद जल्दी और हड़बड़ी में ना तो खरीदो ना ही बेचो, इतने एक्साइट मत हो ना ही सैड हो। मार्केट में हलचल चलती रहती है। 2008 में डिप आया था, मार्केट एकदम क्रैश हो गया था। ऐसे डिप आपको शायद 2000 कितने 16 में, 2016-17 में डिप आया था। तो घबराओ मत, भागो मत। पता है जब डिप आती है ना उस टाइम पे जो जो शेयर मार्केट को समझते हैं वो खुश हो रहे होते हैं, आ हा हा अब आ गई अपॉर्चुनिटी। जो रिटेलर्स होते हैं ना हमारे जैसे छोटे लोग, डर जाते हैं कि पैसा निकाल के भागने लगते हैं। मैंने ये नियम तो सीखा है, मैं आपको मेरी पर्सनल राय बताता हूं। जब येस बैंक के, मैंने सबसे पहले येस बैंक के शेयर खरीदे थे और आप बिलीव नहीं करोगे मेरा येस बैंक वाले शेयर मुझे भयंकर घाटा लगा। तो मैं भागा नहीं, मैंने येस बैंक के शेयर बेचे ही नहीं। मैंने कहा मैं घाटे में नहीं बेचूंगा, पापा ने इतना तो सिखाया है, घाटे में नहीं बेचूंगा। बट एक चीज मैंने समझ ली कि अब येस बैंक में इन्वेस्ट नहीं करूंगा, अभी तो रुक के करूंगा, जो भी होगा आगे देखेंगे। येस बैंक को होल्ड पे रख दिया। मैं घबराया नहीं, ऐसा नहीं मैंने इन्वेस्टमेंट बंद कर दी, नहीं। मैंने क्या सोचा कि मुझे येस बैंक में जितना घाटा हुआ है ना, मैं पकड़ता हूं, स्टडी करता हूं, अच्छे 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 शेयर पकड़ता हूं, उनकी रिसर्च की मैंने, उनमें मैंने इन्वेस्टमेंट बढ़ाई। पहली मेरी येस बैंक में इन्वेस्टमेंट सबसे ज्यादा थी, मतलब पांच छह शेयर में पैसा लगा था, उसमें येस बैंक में इन्वेस्टमेंट सबसे ज्यादा थी। मुझे दुख होने लगा कि मैंने इतना पैसा, पैसा गवा दिया। बाद में मैंने क्या किया, आज मेरी जितनी इन्वेस्टमेंट है उसका मुश्किल से कोई दो परसेंट ही पैसा मैंने येस बैंक में लगा रखा है। पहले पचास परसेंट था, मतलब पहले जितना मैंने पैसा लगा रखा था उसका पचास प्रतिशत पैसा येस बैंक में लगा हुआ था। आज मेरा इतना बड़ा पोर्टफोलियो है कि उसका सिर्फ दो प्रतिशत पैसा ही येस बैंक में लगा हुआ है। तो हमें दुख नहीं होता, क्योंकि जितना मुझे घाटा हो रहा है उससे मैं पांच गुना ज्यादा कमा चुका हूं। Try to understand, learn the things. डरो मत, भागो मत। रिटेलर्स को भागना नहीं होता है, यहीं से तो बाकी लोग फायदा उठा जाते हैं और हम डर के भाग जाते हैं। ऐसा नहीं करना, तो डरने का नहीं। अब फाइनली आते हैं, अच्छे से रिसर्च कर लो। वॉरेन बफेट कहता है कि सारे प्रिंसिपल में मेन चीज ये है कि अच्छे से कंपनी की रिसर्च कर लो, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, सब कुछ अच्छा है, और सबसे इंपॉर्टेंट है जाओ पहले डीमेट अकाउंट खुलवाओ। बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो, डीमेट अकाउंट है नहीं। बड़ी दुख की बात है यार, मैं यही नहीं समझ में आता डीमेट अकाउंट में लगता क्या है। एक अकाउंट पड़ा रहेगा, तुम्हें नहीं करना तो तुम रखो तो सही कम से कम अपने पास। कल को मान लो कि शेयर मार्केट में डिप आती है, कोई आपको कहता है यार वो शेयर बहुत अच्छा है कल को, तो तुम्हारे पास डीमेट अकाउंट ही नहीं है, तुम कहां से करोगे शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट? खुद का डीमेट अकाउंट ही नहीं है। Demat account is you know is a necessary account अगर आप वाकई में फाइनेंशियली ग्रोथ करना चाहते हो तो। जाओ अपने नॉर्मल अकाउंट के साथ डीमेट अकाउंट भी खुलाओ, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला काम आपको यही करना है, कुछ भी शेयर वेयर में जाओ डीमेट अकाउंट खुलाओ।
कुछ नहीं लगता, कई जगह पे तो फ्री में खुलता है, कई जगह पे सौ रुपए ले लेगा, कोई दो सौ रुपए लेगा। सौ दो सौ रुपए में अकाउंट खुलती है तुम्हारी, जिसमें तुम्हें एक फ्रीडम मिलती है कि तुम जाके सीधे शेयर खरीद सकते हो घर पे बैठ के। कोई कहीं जाना ही नहीं है। तुम्हें क्या लगता है मुंबई जाना पड़ेगा क्या शेयर मार्केट में शेयर पैसा लगाने के लिए? नहीं, वो बातें नहीं रही, घर पे बैठ के सारा काम हो जाता है। सो जाओ, सबसे पहला काम तो यही करना है, तुम डी मार्केट डी डीमेट अकाउंट खुलवाओ। डीमेट अकाउंट ही नहीं है आधे ज्यादा। पूरी इंडिया में चार परसेंट लोग हैं जिनके डीमेट अकाउंट हैं, उनमें से भी बहुत सारे डी इनएक्टिव पड़े हैं, बंद पड़े हैं। जब आपके अकाउंट ही नहीं है तो तुम शेयर मार्केट में क्या सिर्फ पैसा लगाओगे? रखो तो सही अपने पास। कभी कभी मान लो जेब में सौ रुपया है, अकाउंट में पड़ा है, ठीक है, कहीं होता है ना कि अच्छा गिरता गया लास्ट में दो सौ रुपया रह गया, चलो महीने में दो सौ रुपये बच गए, वो दो सौ रुपये तुरंत ट्रांसफर करो डीमेट अकाउंट में, उससे शेयर खरीद लो। दो सौ रुपये में शेयर आते हैं, मैंने अभी बताया आपको, सौ रुपये में आते हैं, पचास रुपये में आते हैं, लेकिन अच्छे शेयर सौ रुपये में मिल जाएंगे आपको। एक खरीद लो, रख लो अपनी तसल्ली के लिए, क्या जाता है। पिज्जा खाओगे, डकार मारोगे, नीचे से निकल जाएगा, सुबह का पता भी नहीं लगेगा। वो पिज्जा में तुम्हें मजा आ रहा है, क्या मजा आया? सिर्फ एक रात का मजा था। वो जो शेयर खरीदोगे दो सौ ढाई सौ रुपए का, वो तुम्हें जिंदगी भर याद रहेगा। देखो दो सौ ढाई सौ रुपए लगे हुए हैं, मजा आएगा देख के, समझो। तो जाओ और जाओ के सबसे पहले डीमेट अकाउंट खुलाओ, तब तो तुम कुछ करोगे। और डीमेट अकाउंट ऐसा नहीं होता, ऑनलाइन भी खुलता है, लेकिन उसमें ना प्रोसेस करने के बाद तीन दिन का समय लगता है। अगर कल को कोई टिप दे, अरे लगा दे बहुत सस्ता हो रहा है शेयर, तुम्हारा डीमेट अकाउंट ही नहीं, कहां से लगाओगे? तीन दिन का प्रोसेस कम से कम का होता है, तो कैसे करोगे? तो अब आते हैं अपन डीमेट अकाउंट कैसे खुलाएं। अब ये मेन चीज यही है, how to open demat account. भाई साहब डीमेट अकाउंट ही नहीं है, तुम क्या ही करोगे? तो अब सबसे पहली शपथ खानी है क्या, ए टू फैमिली में आज जो भी देख रहा है, कुछ नहीं लगता, कई जगह फ्री में डीमेट अकाउंट खुलती है यार, फ्री की चीज भी नहीं खुलाओगे तो क्या ही करोगे? मत करना ट्रेडिंग, डीमेट अकाउंट तो खुला के रख लो, कल को मालूम पड़े कि शेयर मार्केट गिरा, फटाफट से खरीद लो, तो मतलब हमारे तो डीमेट अकाउंट ही नहीं है सर। अरे बबुआ, शर्म की बात। अगर जिसके पास नॉर्मल अकाउंट है, समझ लो जिसके पास नॉर्मल अकाउंट है, जो पैन कार्ड है, जाओ डीमेट अकाउंट खुलाओ, सौ दो सौ रुपए में कुछ नहीं जाता। और शर्म करो, डीमेट अकाउंट नहीं है तो सच बता रहा हूं मैं। जीरोधा एक कंपनी है, मेरे जीरोधा में भी है, अपस्टॉक्स में भी है, और हमारी फैमिली में एंजल्स में भी है। ये आजकल तो ऑनलाइन में बड़ा आसानी से खुल जाता है। जीरोधा ने पांच सौ रुपए लिए थे बस, पांच सौ रुपए में अकाउंट खोलाया था। हाँ तो पांच सौ रुपए भी नहीं देने आपको। अपस्टॉक्स में आपको शायद दो सौ रुपए में खुल जाता है, एंजल्स वाले तो जीरो रुपए में खोल देता है। जाओ खुला, अकाउंट ही नहीं है, मतलब क्या ही करोगे? क्या चाहिए उसके लिए? आपका पैन कार्ड चाहिए, आधार कार्ड चाहिए, ऑनलाइन फॉर्म भरना होता है, कहीं जाना नहीं, कहीं आना नहीं है, तीन दिन के अंदर अकाउंट खुल जाएगा। डीमेट अकाउंट कैसे खोलोगे जरा मैं बता देता हूँ। How to open demat account, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ही है, शेयर वेयर तो बात की बात है, जाओ ओपन करो पहले। आप जिस भी को भी सिलेक्ट करते हो, मान लो जीरोधा करते हो, अपस्टॉक करते हो, एंजल करते हो, और बहुत सारे आगे, बहुत अच्छी कौन सी है वो आपको बता दूंगा। सबसे पहले तो उसकी ऐप डाउनलोड कर लो, ऐप यस, अपने मोबाइल में ऐप डाउनलोड कर लो उसकी, या उसकी वेबसाइट पे जाओ, और अपने आप को रजिस्टर करो। वो क्या पूछेगा आपसे, नाम क्या है आपका, पिताजी का नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, ये तो पूछेगा, पैन कार्ड, आधार कार्ड भरते रहना, तुम्हें ही पता है फॉर्म कैसे भरते हैं, बचपन से फॉर्म भरना तो इंडियंस को अच्छे से आता है। फिर क्या करना है उसके बाद सेकंड है कि अपनी बेसिक जो भी है डिटेल्स को एंटर करके आपको ओटीपी वोटीपी आएगा मोबाइल का, अपने ईमेल पर वो साइन अप कराएगा। ये तो बड़ी नॉर्मल चीज़, तुम भी कर सकते हो। फिर उसके बाद आपसे ना आधार की पेन की कॉपी स्कैन करवाएगा, आधार और पेन होना चाहिए, डीमेट अकाउंट चाहिए, तो इतना तो कर ही लोगे, होगा तुम्हारे पास। फिर उसके बाद क्या करोगे, आ, ये कराने के बाद आधार का ओटीपी आएगा। आधार से जो आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड है, समझ लेना आपका आधार आपके पेन से जुड़ा होना चाहिए, पहली चीज तो पेन और आधार दोनों जुड़े होने चाहिए, समझ में आया। दूसरा, आधार से जो मोबाइल नंबर है वो एक्टिव होना चाहिए, नहीं है तो जाओ पहले एक काम कराओ। कई बार पैन कार्ड ही नहीं होगा, भाई साहब क्या कर रहे हो तुम, पैन कार्ड नहीं है तुम्हारे पास, जाओ पैन कार्ड लो, आधार बन, आधार तो होगा, आधार होगा पैन बनवा लो, कुछ ज्यादा टाइम नहीं लगता। फिर आधार को पैन से लिंक करवाओ, बहुत आसान है, कुछ नहीं होता उसमें, ऑनलाइन भी हो जाता है। और अपना रियल मोबाइल नंबर ही देना जो एक्टिव हो। कई लोग डर के मारे नहीं नहीं आधार में पता नहीं डेटा चला जाएगा, अरे मोबाइल नहीं दो कुछ नहीं होगा, क्योंकि ओटीपी से वेरिफिकेशन वहीं से होगा। अगर आपका आधार से मोबाइल अटैच नहीं है तो गया, किसी काम का नहीं है वो, जाके पहले उसमें सही करवाओ उसको, सही हो जाएगा, वो बड़ी बात नहीं है। आधार सेंटर पे जाओ वो सही कर देंगे, आप ऑनलाइन भी कर सकते हो। फिर उसमें 48 से बहत्तर घंटे लगते हैं एक्टिवेट होने में, इतना टाइम लेगा वो। फिर आपको वो क्या है, यूजर आईडी पासवर्ड देगा, वो ऐप में डालो यूजर आईडी, फिर डालो पासवर्ड, मेरा भी है, ठीक है, तो वह ऐसे ही है। उसके बाद आप इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हो, सिंपल, ठीक है। और अगर आपको देखो, मैं ये बता देता हूं, मेरा जीरोधा में अकाउंट है, लेकिन जीरोधा पैसा लेता है, थोड़ा ज्यादा पैसा लेता है। अब आपके पास दो चॉइसेस और हैं, मैं दो चॉइसेस आपको दे रहा हूं। अपस्टॉक्स, अपस्टॉक्स एक ऐसी कंपनी जिसमें रतन टाटा जी ने पैसा लगा रखा है, और ये सेकंड लीडिंग कंपनी है आफ्टर जीरोधा। बहुत अच्छी कंपनी है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, आप इसमें अपना डीमेट अकाउंट खुला सकते हो। और वैसे एक और बात बता देता हूं, कल को लगे हम जीरोधा, अपस्टॉक्स या फिर एंजल्स इनमें क्यों कराएं, तो आप चिंता मत करो, जो शेयर आप खरीदते हो वो शेयर ये नहीं रखते, आप ये मत सोचिए बिचौलिए हैं, ये आपके लिए घर बैठे आपको शेयर खरीद के देंगे। पर जब आप शेयर खरीद लोगे तो एक डिपॉजिटरी होता है जिसको बोलते हैं सीडीएसएल, एक और होता है, दो है, तो ये आपको धीरे धीरे समझ में आए। उनके पास डिपॉजिट रहते हैं आपके share. By the way CDSL भी एक कंपनी है जो लिस्टेड है, उसके, उसका शेयर दो सौ रुपए में मिल रहा था, आज वो नौ सौ रुपए का हो गया है। तो वहां पर डिपॉजिट रहते हैं आपके शेयर, तो आपको चिंता नहीं करना। कल को मान लो आपको हाई जीरोधा भाग गया तो, हाई अपस्टॉक भाग गया तो, हाई एंजल भाग गया, कुछ नहीं, नो टेंशन। वो गवर्नमेंट की एक बॉडी है, मतलब वी कैन से कि सीडीएसएल और आरडीएसएल ऐसा कुछ है। सीडीएसएल मेरे तो सीडीएसएल में एक आरडीएसएल भी होता है, आरडीजीएल होता है, ऐसा कुछ। तो उनमें आपके डिपॉजिट रहते हैं आपके शेयर।
समझ रहे हो? तो आपको चिंता नहीं करना कि हमारे पैसे कहां जाएंगे, चिंता मत करो, वो शेयर आप ही के नाम रहेंगे, वो कहीं नहीं जाने वाले। आप उसको कभी भी क्लेम कर सकते हो। मजे की बात, आप अपना डीमैट अकाउंट कभी भी चेंज भी कर सकते हो। मान लो आपको अपस्टॉक्स कहीं चला गया या आपको फ्री ट्रेडिंग करनी है, कहीं कुछ हो गया, एंजल को कुछ हो गया, जीरोधा कुछ हो गया, आप अपना डीमैट अकाउंट चेंज कर लो। गवर्नमेंट ये सुविधा भी देती है, आपका शेयर कहीं नहीं जाएगा, गवर्नमेंट बहुत सजग है। तो अपस्टॉक्स या फिर आप एंजल्स, इन दोनों में घुसा सकते हो। मैं आपको अपस्टॉक्स प्रीफर करूंगा क्योंकि ये कंपनी बहुत अच्छी है। टाटा, रतन टाटा जी ने इसमें पैसे लगा रखे हैं तो काफी अच्छी इन्वेस्टमेंट है। लेकिन Angel, Angel at the time, at the time ये भी बहुत अच्छी है, आप इसमें भी लगा सकते हो। जीरोधा भी अच्छी है, आप जीरोधा में भी खुला सकते हो, लेकिन जीरोधा में थोड़े पैसे ज्यादा लगते हैं, एंजल में तो जीरो रुपए में हो जाता है। तो अगर जीरो रुपए में खुलाना है तो आप एंजल्स में चले जाओ, लेकिन मेरी प्रेफरेंस या तो जीरोधा या अपस्टॉक्स है। अपस्टॉक्स बहुत अच्छी है, चाहे आपका सौ दो सौ रुपए ले लेगा, लेकिन आपको सुविधाएं बहुत अच्छी देगा। तो पर आपकी मर्जी है, if you, if you want, आपके पास पांच सौ रुपए हैं तो जीरोधा में खुला लो, दो सौ रुपए हैं तो अपस्टॉक्स में खुला लो, अगर नहीं देना चाहते कुछ भी एंजल में खुला लो। सब डीमेट अकाउंट है, सबसे आप ट्रेडिंग कर सकते हो, सबकी सुविधाएं अच्छी है, कोई भी प्रॉब्लमेटिक नहीं है। और भी हैं जिसमें आपकी मर्जी है, लेकिन अगर आपको अपस्टॉक्स में या फिर एंजल्स में खुलाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, क्लिक करो, फटाफट से खुल जाएगा। आज रात को सारी की फॉर्मेलिटी खत्म कर लो, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। ठीक है, फाइनली अब आते हैं, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप ये जो वीडियो देख रहे हो, if you want to see that I will tell you, ये देखो ये वीडियो चल रहा है, इसी वीडियो में जब आप नीचे जाओगे, लुक एट इट, मैं आपको दिखा देता हूं, ये खोलता हूं जरा देखो, यही यूट्यूब का ये चल रहा है सेशन, कहां पे है, where is that, yes this one, इसको खोलो, यहां पर जब आप नीचे जाओगे,
Digital marketing is booming.
ये देखो ओपन योर डीमैट अकाउंट, आप सीधे अपस्टॉक्स का लिंक दिया है, देखो आपकी मर्जी है, आप करना चाहो तो कर लो, आपकी सुविधा के लिए दिया है, नहीं तो आप इसी को सर्च कर लो, यही लिंक मिलेगा। अब सर्च करोगे वहां पे जाके भी कर सकते हो, गूगल पे सर्च करके कर लो, बट आपकी सुविधा के लिए मैंने यहां रख दिया है, अपस्टॉक्स का लिंक दिया है, इस पर क्लिक करके कर सकते हो, एंजल्स का लिंक दिया है, इस पर क्लिक करके कर सकते हो, आपकी मर्जी है, दोनों दिए हुए हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो दोनों के दे दिए। जीरोधा का भी कर सकते हो, लेकिन जीरोधा में पैसे ज्यादा लगते हैं इसलिए मैंने नहीं दिया, सिंपल, ठीक है। लेकिन मेरे कहां कहां है, मेरे जीरोधा में भी है, अपस्टॉक्स में भी है और एंजल में भी है, तो तीनों में मेरे अकाउंट है, मतलब मेरे नहीं है। वैसे आप डीमेट अकाउंट, एक और बात होती है, आप सभी में भी खुलवा सकते हो, वो आपकी चॉइस है, आप सभी में खुलवा सकते हो, आप एंजल में भी खुलवा सकते हो, ट्रेड कर सकते हो, आप अपने नाम से अपस्टॉक्स में भी खुला सकते हो, ट्रेड कर सकते हो, आप जीरोधा में भी खुला सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो वो आप पे डिपेंड करता है आप कितने डीमेट अकाउंट रखना चाहते हो, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। Is this clear? Yes. So finally बस यही मैं आप लोगों से कहना चाहता था। एंड फाइनली मेरे फेवरेट शेयर्स पर आते हैं, मैंने आपको काफी शेयर्स बताए, मेरे फेवरेट शेयर्स मैं आपको बता देता हूं और उससे पहले एक कोट पढ़ लेता हूं आप लोग के लिए। If you don't find a way to make money while you are sleeping, you will work until you die. Warren Buffett कहते हैं कि अगर आपके पास ऐसा कोई रास्ता नहीं है जिससे आप सोते टाइम भी पैसा कमा रहे हो तो आप जिंदगी भर पैसा कमाओगे। और शेयर मार्केट में क्या होता है, पैसा लगा के सो जाओ, दस साल बाद उठो, वो पैसा आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न देगा अगर आपको कंपनी पे विश्वास है तो। तो अगर मुझसे कोई पूछे कि अगर मैं नया नया हूं और मुझे कोई ऐसी पांच कंपनियां बता दो, मेरे पास पांच दस हजार रुपया है, मैं इन्वेस्ट करना चाहता हूं और वो पांच दस हजार रुपया की जरूरत हाल फिलहाल आपको नहीं है, ऐसा होना चाहिए। मतलब जो भी पैसा आप लगाना चाहते हो उसकी सख्त जरूरत ना हो, कल को पता लगे आपके घर पे प्रॉब्लम हो रही है और आप शेयर मार्केट पे, ऐसा नहीं करना है। याद रखना, वो पैसा वो लगाना है जो आपके पास एक्स्ट्रा पड़ा है, पैसा वो लगाना है जो आपके पास एक्स्ट्रा है, या पैसा वो लगाना है जो आप वेस्ट करते हो। समझो मैं क्या बोल रहा हूं, समझ रहे हो आप? बेवजह पिज्जा खा रहे हो, वो ढाई सौ तीन सौ रुपए खर्च किए हैं, बेवजह कोल्ड ड्रिंक पी रहे हो, वो पैसा खर्च किया है। आप बेटर है कि आप वहां पे खर्च मत करो, दो रोटी खा लो घर पे बना के, वो पैसा लगा दो, काम आएगा जिंदगी में। आप सिगरेट पीते हो, ड्रिंक करते हो, बंद कर दो, वो पैसा कहां लगा दो, फालतू पैसा है ना, सिगरेट पीना कोई आपको मजबूरी तो है नहीं, आपकी सेहत भी अच्छी हो जाएगी और आपको पैसा भी बनेगा। जो सिगरेट बनाती है उस कंपनी में पैसा क्यों नहीं लगा देते हो? बेवजह के जो फालतू खर्चे करते हो बंद कर दो, जाओ वो पैसा बचाओ थोड़ा थोड़ा। आपको पॉकेट मनी मिलती है, अच्छा कल को स्टूडेंट कहेगा मैं कहां से लाऊं, स्टूडेंट को पॉकेट मनी घर से मिलती होगी, दस दस रुपए करके भी अगर आपको एक दिन में दस रुपया मिलता है तो आप कितने हो गए, तीस दिन में तीन सौ रुपये हो गए। आप तीन सौ रुपये में तीन शेयर खरीद सकते हो, दो शेयर तो आराम से बढ़िया कंपनी की खरीद सकते हो, आईटीसी का एक शेयर आराम से आ जाएगा आपका। ऐसे करके अगर आप साल भर में देखो तो आप बारह शेयर खरीद लोगे, पड़े रहने दो। और कंपनीज बहुत सारी हैं, आपको पेनी स्टॉक्स भी मिलेंगे जिनके पैसे बहुत कम होते हैं। तो अगर मुझसे कोई पूछे कि अगर मैं अपनी फेवरेट शेयर्स बताऊं कि मेरे फेवरेट शेयर्स कौन से हैं, तो मैं आपको मेरे फेवरेट शेयर्स बताता हूं। ये फाइनल लास्ट है, ठीक है, ध्यान से सुनना। माय फेवरेट शेयर्स जो मैं रेकमेंड कर सकता हूं, बट मैं आपको फिर से कह रहा हूं, मैं आपको बता तो रहा हूं, बट आप प्रॉमिस करो कि आप खुद से एनालिसिस करोगे, मेरे कहने पे नहीं, ठीक है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है मैं आपको बताना भूल गया, वो भी मैं आपको बता देता हूं। मेरे फेवरेट शेयर्स में आते हैं, सबसे पहले तो मेरा फेवरेट शेयर है आईसीआईसीआई बैंक, और इसी के साथ है मेरा एचडीएफसी बैंक। ये बैंक की बात कर रहा हूं मैं, मौका मिले आप खरीदो। अब मैंने आईसीआईसीआई पहले क्यों लिखा, क्योंकि आईसीआईसीआई का जो शेयर है वो सस्ता है, 600 के करीब है, वो देख लेना रियल कीमत क्या है। लेकिन एचडीएफसी का जो बैंक का शेयर है वो पंद्रह सौ रुपए के करीब है, क्योंकि महंगा है तो मैं आपसे कहूंगा कि आप यहां से कर सकते हो। इसी बैंकिंग सेक्टर में मेरा, मेरा एक और फेवरेट है एसबीआई, लेकिन अभी क्या है वो बूम पे चल रहा है। मैं आपको एक छोटी सी चीज और बताऊंगा, चार सौ तीस रुपए का शेयर है, लगा सकते हो।
तो ये मेरे बैंकिंग सेक्टर में मेरे फेवरेट हो गए जो मैं आपको बताना चाहता हूं, ठीक है। बैंकिंग सेक्टर का हो गया। और मेरे फेवरेट शेयर कौन से हैं? मैं आपसे कहूंगा आप विप्रो में लगाओ, विप्रो, ठीक है। और लेकिन फिर से कह रहा हूं, ये मेरी राय है, आप अच्छे से स्टडी कर लेना कंपनी की, ये मेरी राय है। मैं आपको फिर से कहूंगा कि आप अच्छे से स्टडी करके अपने रिस्क पे लगाना, क्योंकि मैं अपने रिस्क पे लगाया हूं, किसी और के रिस्क पे नहीं। अपने आप पे विश्वास रख के लगाना। विप्रो, आपके पास तीन कंपनियां हैं, टीसीएस, इंफोसिस। अब समस्या क्या है ना, मैं आपको बताता हूं। ये तीनों कंपनियां अच्छी हैं, लेकिन क्योंकि हम लोग बिगिनर हैं, पैसा कम है, टीसीएस मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा, बहुत महंगा है, तीन हजार रुपए का शेयर है। इंफोसिस का शेयर पंद्रह सौ रुपए तक पहुंच चुका है, ये भी बहुत महंगा है। आप जाओ विप्रो, अजीम प्रेम जी कौन नहीं जानता, बरसों से लोग जानते हैं, विप्रो का नाम बरसों से सुनते आ रहे हो, कभी खत्म नहीं होगी ये कंपनी। एलईडी अगर किसी ने खरीदी हो, विप्रो कंपनी खरीदी होगी तुम लोगों ने, तो इसका शेयर आपको पांच सौ रुपए के करीब में मिल जाएगा। आईटी कंपनी में जरूर लगाओ। अब पकड़ो पीएसयू पकड़ते हैं, पीएसयू पब्लिक सेक्टर यूनिट। अच्छा एक और चीज बताता हूं, एक बहुत बढ़िया आपको मैं एक बहुत बढ़िया, चलो मान लो कोई कहता है कि ये भी बहुत महंगा है, मैं आपको आज एक बहुत बढ़िया वाले शेयर्स बताता हूं जो मेरे खुद के पोर्टफोलियो में हैं, ठीक है, और वो इतने सस्ते हैं कि आप यकीन नहीं करोगे, और बहुत बढ़िया शेयर्स हैं, बहुत बढ़िया शेयर्स हैं, and you can invest in that, मैं वो बता देता हूं आपको, ठीक है। और बहुत सस्ते शेयर्स हैं, बहुत बढ़िया शेयर्स हैं। मेरा पोर्टफोलियो काफी अच्छा पोर्टफोलियो है, मैं आपको अभी ऐसे ऑन स्क्रीन तो नहीं दिखा सकता हूं, लेकिन मैं इसमें कुछ शेयर्स ऐसे बताता हूं जो कि बहुत कम पैसों के, जिसमें मैंने पैसा लगा रखा है, आपकी मर्जी है तो आप लगा सकते हो, ठीक है, लेकिन बहुत कम पैसों के हैं। मैं आपको बताता हूं वो शेयर कौन से हैं। इसमें से एक शेयर है, नाम है उसका नेशनल एल्यूमिनियम, लिख लेना काम आएगा, तो इसको हटाता हूं। याद रखना ये पीएसयू है, नेशनल एल्यूमिनियम, ये मेरे पोर्टफोलियो में शेयर है। आप पता है कितने का शेयर है, ये क्यों अच्छा है मैं बताता हूं। एक तो ये गवर्नमेंट कंपनी है, पीएसयू है। दूसरा ये डिविडेंड बहुत अच्छा देती है। डिविडेंड का मतलब जब आप शेयर खरीदोगे तो आपको खुश कर देगी, हर साल हर तिमाही में पैसे मिलते हैं वो अच्छे मिलेंगे, आपके अकाउंट में आएंगे सीधे। इस शेयर का प्राइस देख लो, आज के टाइम पे शेयर बहत्तर रुपए का है, बहत्तर रुपए ओनली पर शेयर। अब आप बताओ, आपके पास सौ रुपए आप नेशनल एल्यूमिनियम का शेयर खरीद सकते हो। मैं महंगे शेयर नहीं, सस्ते की बात करता हूं, ये मेरे पोर्टफोलियो में है। फिर से कह रहा हूं, आप अपनी स्टडी कर लेना, ठीक है। मेरे को अच्छा लगता है क्योंकि ये गवर्नमेंट का शेयर है, इसलिए मैंने खरीद लिया। अब आते हैं एक और कंपनी, एक है ओएनजीसी जिसका शेयर है मेरे पास।
ओएनजीसी पीएसयू है। ओएनजीसी का शेयर मात्र एक सौ पच्चीस रुपए का है, सिर्फ एक सौ पच्चीस रुपए का शेयर है। और पकड़ो, एक शेयर मेरा और फेवरेट है, वो शेयर है पिडिलाइट का, <laughs> लेकिन बहुत महँगा है। लेकिन अगर आप सोचो कि मान लो कि आपको कोई भी चीज चिपकानी है, आप पक्का पिडिलाइट के शेयर, पिडिलाइट के प्रोडक्ट खरीद के लाओगे, लेकिन बहुत महँगा। लेकिन पिडिलाइट एक ब्लू चिप शेयर है, ऐसे मान लो आप, बहुत बहुत ही बड़ी लार्ज कैप कंपनी है, ठीक है, बहुत महँगा है, उसकी बात नहीं करो, सस्ते शेयर की बात कर रहे हैं अपन, ठीक है। इसके अलावा आईओसी का शेयर मात्र एक सौ चौदह रुपए का, IOC Indian Oil Corporation, IOC मात्र एक सौ चौदह रुपए का शेयर है, आईओसी एक सौ चौदह रुपए का शेयर है। बताओ एक सौ चौदह रुपए सेव नहीं कर सकते हो आप, पक्का कर सकते हो। मैं सस्ते शेयर बता रहा हूं जो मेरे पोर्टफोलियो में, अपने पोर्टफोलियो से देख के बता रहा हूं आपको। एक मेरा और फेवरेट शेयर है, लेकिन आ, आ, लेकिन वो ना तब बूम में आएगा जब फ्यूचर में टाइम लगेगा उसको, लेकिन बहुत अच्छा है। मात्र इक्यावन रुपए का एक शेयर है, लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं अपनी स्टडी कर लेना, अपनी स्टडी कर लेना तब लगाना। मात्र इक्यावन रुपए का एक शेयर है, नाम है H S C L Himadri. ये ये जो ई व्हीकल बनाती है उसमें ये जो रॉ मटेरियल्स होते हैं ना बैटरी वगैरह बनाने के लिए, उसमें काम आती है हिमाद्री। मात्र इक्यावन रुपए का शेयर है। लेकिन मैं फिर से कहूंगा आपने सुना नहीं होगा तो आप अपनी अपनी रिसर्च कर लेना, मेरे कहने पे मत जाना, बट मेरे पोर्टफोलियो में तो है, ठीक है। और, और मैं आपको बताता हूं एक बहुत बढ़िया शेयर है हिंदुस्तान जिंक। हिंदुस्तान जिंक लिख लो, हिंदुस्तान जिंक। अब ऑब्वियसली पीएसयू कंपनी है, जिंक निकालती होगी या पता लग रहा है। इसका शेयर मात्र तीन सौ तैंतीस रुपए का है, एक शेयर। बहुत बढ़िया कंपनी है, बहुत अच्छा डिविडेंड देती है भाई, मौका मिले तो खरीद लेना, तीन सौ तैंतीस रुपए का। और बताऊं, और शेयर बताता हूं, एक शेयर जो मैं आपको बताता हूं बहुत ही पेनी, मतलब बहुत कम पैसों का, लेकिन बहुत बढ़िया क्वालिटी का शेयर है, और वो है अशोक लेलैंड। आप बता दो मुझे एक बात, क्या आपने अशोक लेलैंड की गाड़ियां नहीं देखी क्या? आप बाहर निकलो, आपको पिकअप्स, जो छोटी छोटी ट्रॉलीज, पिकअप्स, आपको अशोक लेलैंड की गाड़ियां दिखेंगी। आप सड़क पर निकलोगे आपको अशोक लेलैंड की गाड़ियां दिखेंगी, जो थ्री व्हीलर्स जो आपके सामान ढोके लेके जाती है, हंड्रेड परसेंट आपको वो गाड़ियां दिखेंगी, सबने देखी होती है। अशोक लेलैंड का शेयर मात्र एक सौ अट्ठाईस रुपए का है। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं, मैं आपको आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूं, अपनी रिसर्च कर लेना, ठीक है। अब आते हैं फ्यूचरिस्टिक शेयर एक और है मेरी तरफ से आपको गिफ्ट, उस शेयर का नाम है सीजी पावर, मैं आपको अपनी तरफ से बोल रहा हूं, ठीक है, बट फिर से रिसर्च कर लेना अपना। नाम क्या है? सीजी पावर। ये मेरे पोर्टफोलियो में है, मैं मेरा पोर्टफोलियो बता रहा हूं आपको। महँगे शेयर तो बहुत महँगे महँगे मैंने बता दिए, अब सस्ते शेयर की बात है। सीजी पावर शेयर मात्र अस्सी रुपए का है। कितने का है? मात्र अस्सी रुपए का।
ये मैंने फ्यूचर शेयर बताए हैं आपको, जरा सोचो। एच एस सी एल इक्यावन रुपए का शेयर, एक सौ रुपए हैं, दो शेयर, एक सौ दो रुपए होंगे, दो शेयर आ जाएंगे। सीजी पावर अस्सी रुपए का, दो सौ रुपए हैं आपके पास, दो शेयर आराम से आ जाएंगे, पैसे बच जाएंगे। अशोक लेलैंड एक सौ, एक सौ अट्ठाईस रुपए का। अशोक लेलैंड किसने नहीं देखा बताओ? चलो इनमें से ये नहीं सुना होगा आपने, वो नहीं सुना होगा, अशोक लेलैंड सबने सुना, एक सौ अट्ठाईस रुपए का एक शेयर है, इतने पैसे तुम बचा ही लोगे। बहुत बढ़िया कंपनी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। ये शेयर मैंने साठ रुपए का जब था तब खरीदा था, सोचो जरा, साठ सत्तर रुपए पे झूल रहा था, ये शेयर डबल हो गया है, अंदाजा लगाओ आप, समझ रहे हो। और, और एक और बात, ये नेशनल एल्यूमिनियम मैंने बयालीस रुपए में खरीदा था, फोर्टी टू रुपीज में, आप ये सेवेंटी टू रुपीज का हो गया है। और ये नेशनल एल्यूमिनियम मेरे पोर्टफोलियो का हिस्सा है। अशोक लेलैंड मेरी फेवरेट कंपनी है, ठीक है, क्योंकि मैं, मैं जब भी कार से बाहर निकलता हूं मैं इन गाड़ियों को देखता हूं, समझ रहे हो। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड। और मैंने आपको पेनी स्टॉक्स, मतलब पेनी नहीं कहेंगे इन्हें, मतलब ठीक है, मतलब कंपनियां बहुत अच्छी हैं, शेयर के प्राइसेस कम है, you can invest in that. Is this clear? और भी बहुत सारी चीजें हैं, बट मैं आपको फिर से कहूंगा, मैंने आपको वो चीजें बताई हैं जो ध्यान से सुनिएगा, मैंने आपको वो चीजें बताई हैं जो जिस पे मैं विश्वास करता हूं, वो मेरा बिलीव है, मेरा यकीन है, मेरी रिसर्च है। हो सकता हो वो गलत होगी तो मेरे को घाटा होना चाहिए उसका। मैं आपसे क्या कहूंगा, मेरी सिर्फ रिसर्च है ये, मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं आपसे, आप डीमेट अकाउंट हो मेरे कहने पर ही खुला लो, लेकिन इन्वेस्टमेंट अपने भरोसे पे करना, क्योंकि डीमेट अकाउंट में कुछ नहीं लगने वाला, कोई फर्क नहीं पड़ता। You must have the account at least. India में इतने अकाउंट खुले, मेरे को गवर्नमेंट आके धन्यवाद दे कि हाँ लोगों को सजा करेगा, मैं डीमेट अकाउंट तो खोल लिया उन्होंने। India में डीमेट अकाउंट ही नहीं है, चार परसेंट लोगों ने डीमेट अकाउंट खोल रखे हैं। तो शेयर करो लोगों के साथ, ये क्या करते दोनों, तुम्हारे नॉर्मल अकाउंट है, डीमेट अकाउंट नहीं है, एक शेयर नहीं। और मजे की बात बताता हूं, एक और बात सुनो, ये अपस्टॉक्स, एंजल, जीरोधा, आप किसी को बर्थडे पे गिफ्ट दे रहे हो, बर्थडे पे गिफ्ट क्या देते हो? चॉकलेट है। आप किसी को चॉकलेट चॉकलेट गिफ्ट करना बंद कर दो, उसको बोलो कि मैं क्या दूंगा तुम्हें, स्टॉक। अब वो किसकी चॉकलेट दे रहे थे आप, जिसकी भी चॉकलेट दे रहे हो उसी कंपनी की स्टॉक खरीद के दे दो, या वैसी ही कंपनी की स्टॉक खरीद के दे दो, वो गिफ्ट दे सकते हो। You can gift the shares as well, ये भी हो रहा है। एसआईपी कर सकते हो, गिफ्ट दे सकते हो, और इससे अच्छा गिफ्ट क्या होगा जरा सोचो। और मान लो कि कोई बड़ा भी इंसान है, अगर ये देख रहा है, अपने बच्चों को अभी बर्थडे पे गिफ्ट देना हो तो एक शेयर गिफ्ट कर देना उसके नाम से, मतलब उसके नाम से शेयर खरीद लेना।
अरे मैं आपको एक सीक्रेट बता दिया कि जी पैसे की खदान है जी, अच्छे से समझ के करोगे, अपनी रिसर्च पूरी लगा लेना, अपने आसपास देखना, ऐसी कंपनियाँ देखना जो आज से दस साल पहले भी थी, नाम सुनते थे, आज भी हैं और अच्छी खासी ग्रोथ है, पकड़ लो उन कंपनियों को, लगाओ उनमें पैसा। और एक और बात, पूरा पैसा नहीं लगाना, अपनी कमाई का पाँच दस परसेंट जितना आप रिस्क उठा सको, बेमतलब नहीं लालना, नहीं, समझदारी से काम लेना। सबको समझ में आ गया? और रिसर्च जरूर कर लेना। मैं फिर से आप लोगों से हाथ जोड़ के कह रहा हूं, ये मेरे बिलीव्स थे, ये मेरी थॉट प्रोसेस थी, मेरी रिसर्च थी, मेरी थी। आपसे कहूंगा कि आप अपनी करके फिर लगाना। फाइनली अगर आप और भी बहुत कुछ जानना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम अरविंद डॉट अरोरा से मेरा ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, ये 360, ये अभी साढ़े चार सौ करीब हो गया। वहाँ पे मुझे आप फॉलो कर सकते हो। अगर कोई शेयर मार्केट से रिलेटेड कोई सवाल हो तो आप मुझसे मुझसे वहाँ पे भी पूछ सकते हो, ठीक है। मुझे डायरेक्टली डीएम कर देना, मेरी कोई टीम का आंसर दे देगा या मैं ही आंसर दे दूंगा। नहीं तो मैं आप कई बार सवाल एक जैसे होते हैं तो मैं उनकी पोस्ट भी डाल देता हूँ, बहुत बार ऐसा भी होता है, तो आप मुझे वहाँ पे भी शाउट आउट चाहिए तो वहाँ पे आप मुझे डीएम कर देना। इसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक भी ए टू फैमिली को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई फैमिली ये है हमारी, परिवार है हमारा, मुझे बड़ा भाई मानते हो, जो भी मानते हो, दोस्त मानते हो, ये चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि अपना परिवार है और हमें इसे आगे बढ़ाना है। और मैं आपको सिर्फ एक या दो सीक्रेट नहीं बताऊंगा, अमीर बनने के जितने सीक्रेट पिछले तीन साल से मैं सीख रहा हूं, मैं सब बताने को तैयार हूं आपको। मैं सोचो मैं अपने पोर्टफोलियो से आपको शेयर बता रहा हूं तो वो मैंने खरीद रखे हैं और बहुत सारे लोगों ने खरीद रखे हैं। मैं वो चीज़ें आपको सीक्रेट शेयर कर रहा हूँ जो मुश्किल से लोग बताते हैं, वो भी बता रहा हूँ आपको कि मैं चाहता हूँ कि ए टू फैमिली से जुड़ा हुआ एक एक सदस्य अपने आप को ऊपर बढ़ाए, पैसे कमाए। और रिस्क ही पहला रूल है पैसे कमाने का, याद रखना इस बात को। रिस्क है तो इश्क है। मिलता अगले सेशन में। Thank you so much. Subscribe the channel, follow me on Instagram, and guys do whatever you want to do man. Thank you so much, love you all. मिलता है अगले सेशन में। इंस्टाग्राम में फॉलो करना मत भूलना। कल मिलते हैं, और कल मैं यूट्यूब के जो चैनल्स हैं उनको प्रमोट करूंगा। तो आज मैंने काफ़ी लंबा सेशन ले लिया, मुझे भी यकीन नहीं हो रहा, but thank you so much यार, इतनी लॉन्ग टाइम के लिए मेरे साथ बैठने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको जो भी चीज़ अच्छी लगी हो आप लोगों से शेयर ज़रूर करना, बस रिक्वेस्ट मेरी इतनी है। और जो चीज़ अच्छी लगी उसे चैट सेक्शन में ज़रूर लिख के जाना और लाइक ज़रूर करना। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, good night.